नमस्कार दोस्तों, MP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम जनवरी माह के संपूर्ण महत्वपूर्ण current affairs पढ़ेंगे, जो कि आपके, आपको आने वाले सभी exam group D, NTPC, MPPSC और यहाँ तक कि एमपी पुलिस कांस्टेबल, इसमें भी बहुत ही कारगर साबित होंगे। तो वीडियो थोड़ा लंबा होगा क्योंकि इसमें जनवरी माह के संपूर्ण एक माह का current affairs इसमें पढ़ाया जाएगा। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। आप चाहें तो पॉज करके थोड़ी थोड़ी देर करके देख सकते हैं, लेकिन इसमें जनवरी माह का संपूर्ण current affairs पढ़ाया जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाल ही में जिस राज्य सरकार के हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा की है, हाल ही में जिस राज्य सरकार ने विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा की है, तो वो है ओडिशा गवर्नमेंट। ओडिशा गवर्नमेंट ने राज्य, ओडिशा गवर्नमेंट ने विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा की है। तो हॉकी के जो सीएम हैं नवीन पटनायक, नवीन पटनायक हैं। तो ओडिशा गवर्नमेंट ने विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा की है। और जो अगला हॉकी वर्ल्ड कप है वो भी कहाँ होगा, तो ओडिशा के अंदर होगा। ठीक है, वीडियो क्योंकि यहाँ पर जनवरी माह के संपूर्ण current affairs देखना है तो थोड़ा सा जल्दी में पढ़ेंगे और एडिशनल फैक्ट को, एडिशनल फैक्ट इसमें शामिल नहीं किए जाएंगे। ठीक है, मोदी हाल ही में जम्मू कश्मीर में जिस स्वास्थ्य बीमा योजना का शुभारंभ किया, तो नरेंद्र मोदी जो कि हमारे राष्ट्र देश के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने जम्मू और कश्मीर में किस स्वास्थ्य बीमा योजना का शुभारंभ किया है, तो उसका नाम है सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना। सेहत, सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना। लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? कब तक के लिए बढ़ा दिया? तो यह है 31 मार्च 2021 तक। सरकार ने, केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, पहचान, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को 31 मार्च 2021 तक बढ़ा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने जिस देश की नौसेना के बीच समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में पैसेज अभ्यास किया, तो इसका राइट आंसर है वियतनाम। वियतनाम। भारतीय नौसेना और वियतनाम की नौसेना ने समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में पैसेज अभ्यास किया है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि भारत और वियतनाम के बीच हुए नौसेना अभ्यास का नाम क्या है, तो नाम है पैसेज। कहाँ हुआ है, तो हुआ है दक्षिण चीन सागर में। किन देशों के बीच हुआ है, तो भारत और वियतनाम के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने, ये क्वेश्चन हो चुका है, हाल ही में जिस राज्य के स्कूल पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया जाएगा, ये क्वेश्चन है।
हाल ही में जिस राज्य के स्कूल पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया जाएगा तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की सरकार, सीएम है योगी आदित्यनाथ, तो सरकार ने स्कूल पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया जाएगा ऐसी घोषणा की है। तो सिख गुरु कौन थे? तो आपने दसों गुरु के नाम सुने होंगे। दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, नौवें गुरु तेग बहादुर, पांचवें अर्जुन सिंह, है ना, इस तरह से तीसरे अमरदास और गुरु नानक इनके फाउंडर हैं। तो इस तरह से सिख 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 संप्रदाय के संस्थापक कौन माने जाते हैं? गुरु नानक सिंह। तो इनके इतिहास को पढ़ाने के लिए, इतिहास को पाठ्यक्रम में शामिल करने के लिए किस राज्य सरकार ने घोषणा की है? तो वो है उत्तर प्रदेश सरकार ने। उम्मीदों का प्रदेश उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश में आपराधिक मामलों के मद्देनजर निर्धारित आयु वर्ग में बदलाव किया गया है तो वो है चीन। चीन चीन में आपराधिक मामलों के मद्देनजर निर्धारित आयु वर्ग में बदलाव किया है, किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मश्री से सम्मानित जिस नृत्य इतिहासकार का दिल्ली के एक अस्पताल में कार्डियर अरेस्ट कार्डियर अरेस्ट के कारण निधन हो गया तो वो है सुनील कोठारी। सुनील कोठारी का सुनील कोठारी का निधन हो गया हाल ही में। तो इन, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है और ये नृत्य नृत्य इतिहासकार हैं। ठीक है, तो ये भी पूछा जाता है कि सुनील कोठारी के संबंध किससे है, तो वो नृत्य इतिहासकार हैं। इसको कौन सा सम्मान इनको मिला है? तो पद्मश्री मिला है। है जिस राज्य सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ सख्त कानून बनाने के लिए धर्म धर्म स्वतंत्र विधेयक धर्म स्वतंत्र विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है तो वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने, सीएम कौन है? तो शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। ठीक है, तो मध्य प्रदेश की सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ सख्त कानून बनाने के लिए धर्म स्वतंत्र विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी। सुशासन दिवस भारत में जब मनाया, कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर को सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ये किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे और उनका निधन हो चुका है, है ना, तो इनके इनकी जयंती के अवसर पर 25 दिसंबर को सुशासन दिवस भारत में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस राज्य में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी तो वो है गुजरात। भारत के गुजरात राज्य में, गुजरात में लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी। गुजरात के बारे में जान लीजिए तो गुजरात के सीएम कौन है? विजय भाई रूपानी है। और गुजरात किस लिए फेमस है? तो गुजरात कपड़े के लिए, है ना। यहाँ पर अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर, भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? तो गुजरात को कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने जिस साल के अंत तक चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना तैयार की है तो 2026 तक। संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका की जो एजेंसी है, आप सबने इसका नाम सुना होगा, NASA, national aeronautics space agency. तो इसने क्या है, साल के, किस साल के अंत में चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना तैयार की है तो 2026 तक। 2026 के अंत तक परमाणु रिएक्टर स्थापित कर दिया जाएगा कहाँ? चंद्रमा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस प्रख्यात नृत्य इतिहासकार और आलोचक का सतासी वर्ष की आयु में निधन हो गया, उनका नाम है सुनील कोठारी। तो ये दोबारा से रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस फुटबॉलर को दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है तो इनका नाम क्या है? क्रिस्टियानो रोनाल्डो है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के अवार्ड से, और इनका नाम अभी चर्चित रहा 760 गोल गोल करने के साथ, 760 गोल के साथ ये विश्व के सबसे ज़्यादा गोल करने वाले भी फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। ये पुर्तगाल कंट्री से बिलोंग करते हैं। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो पुर्तगाल से, है ना। और दशक के, ये दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। जिस पूर्व भारतीय कप्तान को दशक के ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया है तो वो है महेंद्र सिंह धोनी। महेंद्र सिंह धोनी जो कि पूर्व भारतीय कप्तान है, भारतीय टीम, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान है महेंद्र सिंह धोनी। आईसीसी ने इनको, इनको क्या किया है, दशक के ICC spirit of the cricket, spirit of the cricket award से सम्मानित किया गया है। तो इस ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये ज़्यादातर अभी जो अवार्ड मिल रहे हैं वो विराट कोहली को मिलते हैं, तो आपको आईसीसी देख के ही मतलब आंसर विराट कोहली याद आता है, लेकिन ये जो स्पिरिट ऑफ द अवार्ड है ये महेंद्र सिंह धोनी को मिला है, तो इसको याद रखिएगा। ICC spirit of the cricket award से किसे सम्मानित किया गया है? महेंद्र सिंह धोनी को। ये हमारे भारतीय पूर्व कप्तान है, भारतीय टीम इंडिया के पूर्व कप्तान हैं, अच्छा खेलते हैं, ठीक है। और हेलीकॉप्टर शॉट इनका फेवरेट शॉट है ये। आईसीसी ने जिस भारतीय क्रिकेटर को दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर चुना है तो यह है विराट कोहली। आईसीसी ने जिस भारतीय क्रिकेटर को दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर, वनडे यानी कि ओडीआई 50 ओवर वाला ओडीआई का सर्वश्रेष्ठ प्ले, प्लेयर चुना है तो वो है आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, है ना, बीसीसीआई ने नहीं है, आईसीसीआई, आईसीसी ने, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इनको सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर चुना है। इनका नाम है विराट कोहली। विराट कोहली जो कि भारतीय क्रिकेट टीम अभी जो वर्तमान में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। सरकार ने 28 दिसंबर को सभी राज्य संचालित मदरसों को बंद करने के लिए एक बिल पेश किया है, तो वो है असम। असम की गवर्नमेंट ने अट्ठाईस असम की गवर्नमेंट ने 28 दिसंबर को सभी राज्य संचालित मदरसों को बंद करने के लिए एक बिल पेश किया है।
तो ये जो बिल पेश किया है ये पहला राज्य है, जैसे देश का ये पहला राज्य है जिसने मदरसों को बंद करने के लिए बिल पेश किया है। मदरसे वो होते हैं जहाँ पर उर्दू भाषा में पढ़ाई की जाती है, ये मुस्लिम माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, मदरसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस देश के लिए 19 टेस्ट में 6 शतक जोड़ने वाले John Ed Reid, John F Reid का निधन हो गया, तो वो किस देश से संबंधित है? तो वो है न्यूजीलैंड से। न्यूजीलैंड के जो 19 टेस्ट में 6 शतक जड़ने वाले, 19 टेस्ट मैच खेले हैं उनमें से 6 में शतक जड़ने वाले जॉन एफ रीड का निधन हो गया है। तो ये न्यूजीलैंड के खिलाड़ी थे, ठीक है। तो क्रिकेट के लिए तो mppsc खास करके Madhya Pradesh public service commission mppsc का फेवरेट क्वेश्चन रहता है क्रिकेट को लेकर के। क्रिकेट का एक ना एक क्वेश्चन तो हर बार आता है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। जॉन एफ रीड हैं जिन्होंने 19 टेस्ट में 6 शतक जड़े हैं और ये न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं, न्यूजीलैंड के। केन विलियमसन भी यहीं के हैं, है ना, जो कि कप्तानी करते हैं। में जाति के स्टिकर वाले वाहनों के मालिकों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। तो ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में जाति के स्टिकर जैसे कि यादव जी, पांडे जी, है ना, फलाने जी, ढिकाने जी, मुन्ना जी, इस तरह से मालिकों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी, तो वो हैं उत्तर प्रदेश। जैसे आपने देखा होगा ना, त्रिपाठी, बहुत सारा लिखा त्रिपाठी, पांडे, पांडे जी, यादव जी, तो इस तरह के जो जातिकर स्टिकर होते हैं इनके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। कहाँ? उत्तर प्रदेश में। सुगाथा कुमारी का निधन हो गया। वे जिस क्षेत्र से संबंधित थी तो वो थी कवि। सुगाथा कुमारी का निधन हो गया और वो कवि थी, ठीक है, इनका नाम याद रखिएगा, सुगाथा कुमारी क्या थी? कवि थी। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस शहर में देश की पहली ड्राइवर रहित मेट्रो रेल का उद्घाटन किया है तो दिल्ली, ठीक है, तो मेट्रो रेल का उद्घाटन किया है वो, वो है दिल्ली में। इसकी खास बात है कि इसमें ड्राइवर नहीं होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली शहर में देश की पहली ड्राइवर रहित मेट्रो रेल का उद्घाटन किया। मेट्रो का नाम लेते ही मेट्रो मैन याद आते हैं, तो मेट्रो मैन कौन है? ई श्रीधरन साहब। ई श्रीधरन साहब जो हैं वो मेट्रो मैन कहे जाते हैं भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर जो एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं वो हैं झोंग सान सान। झोंग सान सान मुकेश अंबानी, ये क्वेश्चन कभी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। केंद्र सरकार ने एथेनॉल उत्पादन को बढ़ावा देने होती जितने करोड़ की ब्याज सहायता योजना को मंजूरी दे दी है, तो यह है 4,573 करोड़ रुपए। इथेनॉल उत्पादन को बढ़ावा देने हेतु जितने करोड़ रुपए की ब्याज सहायता योजना को मंजूरी दे दी है तो वो है 4,573 करोड़ रुपए। ये vyapam यानी कि एमपी में जो एग्ज़ाम होते हैं उनके फेवरेट क्वेश्चन है पैसे पूछने, कितने पैसे का अनुदान दिया, तो 4,573 करोड़ रुपए की ब्याज सहायता देने की योजना है इथेनॉल। तो थोड़ा इथेनॉल के बारे में जान लीजिए, इसको भविष्य का ईंधन कहा जाता है। और ये जो गन्ना होता है, जैसे गन्ना सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है, गन्ने का उत्पादन होता है यूपी में, यूपी में सबसे ज़्यादा होता है। तो आपने सुना होगा जो गन्ना, उत्तर प्रदेश का जो नोएडा है वहाँ पर कंपनियाँ लगी हुई थी, उनको उनमें इथेनॉल रिफाइनरी वहाँ पर लगाई जा रही थी ताकि जो गन्ने से गन्ना से रस निकालने के बाद जो उसका बचता है, जो छिलका बचता है, उससे एथेनॉल बनाया जाता है, है ना। आपने केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा एथेनॉल को कैसे बनाते हैं, मतलब ग्लूकोज को, ग्लूकोज में खमीर वगैरह डाल के, खमीर को डाल करके फिर उसका ऑक्सीडेशन होता है तो एथेनॉल बनता है। एथेनॉल को फिर उसमें हमको क्या करना था कि एथेनो एथेनॉल से वाहन चलाने चलाने थे, मतलब कि एथेनॉल को ईंधन के रूप में उपयोग उपयोग करने के लिए ये योजना चलाई जा रही है ताकि जो पेट्रोल डीजल हैं, पेट्रोल डीजल इनके बढ़ते दामों को कम किया जा सके और इसको एक ऑप्शन के रूप में यूज किया जाएगा। तो ये भी पूछा जाता है कि जो एथेनॉल 95% जो एथेनॉल होता है ये ईंधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है, ये बेस्ट ईंधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। इसमें कार्बन की अपेक्षा कम प्रदूषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 दिसंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात के जिस शहर में एम्स की आधारशाला आधारशिला रखी है तो राजकोट में। ठीक है, राजकोट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 दिसंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात के राजकोट शहर में एम्स की आधारशिला रखी है। तो एम्स जो बनने वाला है वो कहाँ बनने वाला है? राजकोट में है। वो कहाँ पे बननी बनने वाली है? तो वो भी गुजरात के अंदर ही बनने वाली है। याद रखिएगा, रिलेट करते जाएंगे, जो पिछले फैक्ट अपन पढ़ते जा रहे हैं उनको आगे भी पढ़ते जाएंगे, क्योंकि ये रिवर्स चल रहा है ना। ये अभी 31 दिसंबर चल रहा है, 31 दिसंबर के बाद 1 जनवरी आएगी, फिर ऐसे करके अपन को 31 जनवरी तक पढ़ना है। प्रणाली के निर्यात को 30 दिसंबर 2020 को मंजूरी प्रदान कर दी है, तो वो है आकाश मिसाइल। आकाश मिसाइल को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निर्यात को मंजूरी दे दी है, 30 दिसंबर 2020 को मंजूरी दे दी है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आकाश मिसाइल। आकाश मिसाइल के बारे में पूछा जाता है कि ये कैसी मिसाइल है, तो ये हवा से हवा में मार करने वाली है। अब आकाश कहाँ है? धरती में तो है नहीं है, है ना। आकाश कहाँ है? धरती में नहीं है ना, आसमान में। तो ये हवा से हवा में मार करती है आकाश मिसाइल। ठीक है, तो इतना भी याद रखना है, आकाश मिसाइल इसके निर्यात की मंजूरी दे दी है, मतलब अब हम आकाश मिसाइलों को दूसरे कंट्रीज को बेच सकते हैं।
जिस मंत्रालय ने दुनिया भर दुनिया भर में भारतीय समुदाय के लोगों से जुड़ने हेतु वैश्विक प्रवासी रिश्ता पोर्टल और ऐप की शुरुआत की है तो वो है विदेश मंत्रालय। विदेश मंत्रालय ने दुनिया भर में प्रवास भारतीय समुदाय के लोगों से जुड़ने हेतु वैश्विक प्रवासी रिश्ता पोर्टल और ऐप की शुरुआत की है। यह विदेश मंत्रालय ने शुरू किया है ताकि दुनिया के, विश्व के जो विभिन्न देश हैं उनमें हमारे देश के रहने वाले प्रवासी भारतीय जो हैं वो वहाँ पर एक ऐसा पोर्टल लॉन्च किया जाएगा जहाँ पे वो सब एक साथ जुड़ पाएंगे। उनको जोड़ने के लिए कौन से ऐप की शुरुआत की गई है, तो उस ऐप का नाम सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो उसका नाम है रिश्ता पोर्टल। कौन सा पोर्टल है? रिश्ता। ठीक है, रिश्ता पोर्टल याद रखिएगा। किसने शुरू किया? विदेश मंत्रालय ने शुरू किया है। क्यों किया है? तो विश्व के जो विभिन्न देश हैं वहाँ पर रहने वाले भारतीय प्रवासियों को एक पोर्टल प्रदान करने के लिए, जोड़ने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और जिस देश के बीच बाहरी अंतरिक्ष के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है, तो वो है भूटान। भारत और भूटान के बीच बाहरी अंतरिक्ष के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है, तो भूटान को दे दी गई है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने। भारतीय सरकार ने सरकारी मदरसों को स्कूल में तब्दील करने वाला विधेयक को पास कर दिया है, तो वो है असम। ये क्वेश्चन पहले भी पढ़ चुके हैं ना, जो मदरसे हैं इन मदरसों को स्कूल में तब्दील करने का विधेयक पास कर दिया है। तो जो असम स्टेट है, भारत का ऐसा स्टेट है जिसने मदरसों को मदरसों को स्कूल में तब्दील करने का विधेयक संसद में लाया और पास करने वाला भी ये देश का पहला राज्य है असम। तो जो मदरसे हैं वो स्कूल में तब्दील हो जाएंगे। ठीक है, मदरसा जो होता था वो एक, एक मतलब ए, क्या होता है कि धार्मिक जो एक पर्टिकुलर धर्म को वो प्रदर्शित करता है, मतलब कि वहाँ पर माइनॉरिटीज़ की जो भाषा है वो पढ़ाई जाएगी और उसी धर्म को प्रमोट किया जाता है। लेकिन अगर स्कूल में तब्दील कर देंगे मदरसों को तो वहाँ पर फिर उसका कोई धर्म नहीं बचेगा, वहाँ पर एक उदासीन पढ़ाई होगी, मतलब कि सभी धर्म समान है इस टाइप से, है ना। क्वेश्चन है, केंद्र में A F S P A के तहत जिस राज्य को अगले छह महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है तो नागालैंड है। नागालैंड को A F S P A के तहत अगले छह महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित घोषित कर दिया गया है। ये है नागालैंड। नागालैंड नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, है ना। तो नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट की नियुक्ति समिति के हाल ही में इसरो के चेयरमैन के सिवान के कार्यकाल को जितने वर्ष तक बढ़ा दिया गया है तो वो है एक वर्ष तक। के सिवान जो कि इसरो के चेयरमैन है, ISRO International Space Research Organisation of India, इसका फुल फॉर्म क्या है? Indian Space research organisation ISRO, इसके हेड हेड कौन है अभी? तो के सिवान है। इनका कार्यकाल एक वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है। कोरोना काल के कारण एक वर्ष तक इनका कार्यकाल, आपने बहुत लोगों का कार्यकाल सुना होगा, बढ़ाया गया है, है ना। तो इनमें से एक के सिवान है, ये हेड है कहाँ के? इसरो के। बात करें थोड़ा इसरो के बारे में जान लीजिए, क्योंकि हर एग्जाम में पूछा जाता है। इसरो का फाउंड फाउंडेशन कब हुआ था? तो ये बना था 1969 में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में। बेंगलुरु जो कि कैपिटल है कर्नाटक की, कर्नाटक की कैपिटल है। और बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली भी कहते हैं। तो इसरो 1969 हेडक्वार्टर बेंगलुरु। और अध्यक्ष की बात करें तो वो है के सिवान, के सिवान ने की, के सिवान है। और हाल ही में हमारा जो चंद्र मिशन टू है, चंद्र मिशन टू वो इसरो के द्वारा ही लॉन्च किया गया था, जो कि फेल हो गया था। तो उसको चंद्र मिशन से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं आपको एक नोट्स बना लेना उसके लिए, क्योंकि यहाँ, क्योंकि हर एग्जाम में उसके बारे में, कहीं ऑर्बिटर के बारे में, कहीं उसके लॉन्चर के बारे में, तो ये सब पूछा जा रहा है, ठीक है। और जो पिछला सीडीएस का एग्ज़ाम हुआ था, सीडीएस, उस एग्ज़ाम में तो ये पूछ लिया था कि जो उसका लैंडर था, जो विक्रम था ना, विक्रम, उसका ऑर्बिटर क्या था, विक्रम था। फिर जो उसका लैंडर था उसमें पहिए कितने लगे हुए थे ये पूछ लिया था, सोचिए उसमें। तो उसका आंसर क्या है, छह पहिए लगे थे भैया, उसमें छह पहिए लगे थे। इस तरह से क्वेश्चन पूछते। तो जो चंद्र मिशन है उससे रिलेटेड आपको सारे फैक्ट पढ़ लेना है। अगर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पर पहुंच गई है तो न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया को पछाड़कर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पर पहुंच गई है तो वो है न्यूजीलैंड। और अगर अभी मैं बात करूं, आज, आज की तारीख मैं बता देता हूं, आज इकतीस जनवरी, आज थर्टी फर्स्ट जनवरी है, है ना। और आज का जो आंकड़ा है उसमें हमारा भारत पहली रैंकिंग पर है। हमारा भारत, भारत आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में फर्स्ट स्थान पर, प्रथम स्थान पर है, ठीक है। तो प्रथम स्थान पर कौन पहुंच गया? भारत पहुंच गया है। ये पुराना क्वेश्चन है कि टीम ऑस्ट्रेलिया को पछाड़कर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पर कौन पहुंच गई है? न्यूजीलैंड पहुंच गई थी उस टाइम पे। अब न्यूजीलैंड को पछाड़ करके भारत पहुंच गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस राज्य सरकार ने अपनी सौर ऊर्जा नीति की घोषणा की है तो वो है गुजरात। गुजरात राज्य, गुजरात राज्य सरकार ने अपनी नई सौर ऊर्जा नीति 2021 की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश की नौसेना ने आधिकारिक रूप से पनडुब्बी I N S, I N S Sindhuvir को प्रतिष्ठापित किया है तो उसका नाम है म्यांमार। सेना ने आधिकारिक रूप से पनडुब्बी I N S Sindhuvir को प्रतिष्ठापित किया गया है तो इसका आंसर है म्यांमार ने। म्यांमार ने I N S Sindhuvir को प्रतिष्ठापित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1956 ओलंपिक में फुटबॉल टीम के सदस्य रहे जिस भारतीय फुटबॉलर को हाल ही, फुटबॉलर का हाल ही में निधन हो गया है तो इनका नाम है निखिल नंदी। 1956 ओलंपिक में फुटबॉल टीम के सदस्य रहे भारतीय फुटबॉलर निखिल नंदी का हाल ही में निधन हो गया है। तो निखिल नंदी फुटबॉलर थे और 1956 के ओलंपिक में इसमें फुटबॉल टीम के सदस्य रहे थे। भारतीय हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है निखिल नंदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह देश जिसके तेज गेंदबाज टिम साउदी टेस्ट क्रिकेट में 300 विकेट लेने वाले गेंदबाजों की लिस्ट में शामिल हो गए हैं, तो ये किस देश से खेलते हैं? टिम साउदी न्यूजीलैंड से। टिम साउदी न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं जिन्होंने 30 विकेट लेने वाले गेंदबाजों की लिस्ट में शामिल हो गए हैं। टेस्ट क्रिकेट में 300 विकेट लेने वाले गेंदबाजों की लिस्ट में शामिल हो गए हैं न्यूजीलैंड के खिलाड़ी टिम साउदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस देश के जाने माने डिजाइनर पियरे कार, कार्डिन पियरे कार्डिन का अंठानवे साल की उम्र में निधन हो गया, तो ये फ्रांस के हैं। फ्रांस के पियरे कार्डिन का अंठानवे साल की उम्र में निधन हो गया है, तो ये कौन से हैं, क्या हैं? तो जाने माने डिजाइनर हैं। जिस फिल्मी फिल्म जिस फिल्मी अभिनेता ने खराब समस्याओं का हवाला देते हुए राजनीति में नहीं आने का फैसला किया है, तो वो है राज रजनीकांत। रजनीकांत ने खराब सम, खराब ये क्या लिखा है यार, खराब समस्या नहीं है यहाँ पे, स्वास्थ्य है, है ना। खराब खराब स्वास्थ्य का हवाला देते हुए राजनीति में आने का फैसला, राजनीति में नहीं आने का फैसला किया है, तो वो है रजनीकांत। रजनीकांत को तो सभी जानते हैं, है ना। रजनीकांत साउथ इंडियन हीरो हैं, सुपरस्टार हैं और हॉलीवुड से कम जलवा नहीं है हमारे रजनीकांत सर का। तो इन्होंने खराब स्वास्थ्य का हवाला देते हुए राजनीति में आने का फैसला, नहीं आने का फैसला किया है। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे विद्यार्थियों को राज्य के चिकित्सा चिकित्सालय और प्रायोगिकी कॉलेजों में प्रवेश में आरक्षण का लाभ मिलेगा, तो वो है ओडिशा। जिस राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे विद्यार्थियों को राज्य के चिकित्सालय और प्रौद्योगिकी कॉलेज में प्रवेश में आरक्षण का लाभ मिलेगा, तो वो है ओडिशा। ओडिशा गवर्नमेंट ने ये फैसला लिया है। सरकारी स्कूल में पढ़ रहे विद्यार्थियों को राज्य के चिकित्सालय और प्रौद्योगिकी कॉलेज में प्रवेश में आरक्षण का लाभ मिलेगा। ये सरकारी स्कूल को बढ़, सरकारी स्कूल में बच्चों का जो बच्चों जो मेंटलिटी है अभिभावकों की कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है या फिर ये सब, और प्राइवेट स्कूलों को बढ़ावा दे, देते हैं, है ना, इस तरह से इस मेंटलिटी को ख़त्म करने के लिए ये योजना चलाई गई है, जिससे कि सरकारी स्कूलों में बच्चे, अभिभावक बच्चों को पढ़ाएं। ही में जिस राज्य में भारत के पहले पोलिनेटर पार्क का उद्घाटन किया गया है, तो वो किया गया है कहाँ? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में भारत के पहले पोलिनेटर पार्क का उद्घाटन किया गया है उत्तराखंड। उत्तराखंड के सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। फूलों की वैली क्या कहाँ पर है? तो ये उत्तराखंड में है। और सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि जो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, वो कहाँ पर है? तो वो भी उत्तराखंड के अंदर में ही है। और बाकी धाम तो आपने सुने ही होंगे, बद्रीनाथ, केदारनाथ, है ना।
ये सब कहाँ पर है? उत्तराखंड पर है। आयोग द्वारा हाल ही में जिस राज्य के तवांग में मोनपा हस्त निर्मित कागज निर्माण इकाई की शुरुआत की गई है तो वो है अरुणाचल प्रदेश। तवांग तवांग कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। तो खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा हाल ही में जिस राज्य के तवांग में मोनपा हस्त निर्मित कागज निर्माण इकाई की शुरुआत की गई, कहाँ की गई है? अरुणाचल प्रदेश में। B M F B W F Nikita Khakhimov Nikita Khakhimov पर सट्टेबाजी और अनियमित मैच परिणामों के आरोप में जितने साल का प्रतिबंध लगाया है तो वो है पाँच साल का। पाँच साल का बैडमिंटन बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने रूसी शटलर, ये रूस, रूसी शटलर है निकिता खाकीमोव पर सट्टेबाजी और अनियमित मैच परिणामों के आरोप में पाँच साल का प्रतिबंध लगाया है। पाँच साल का प्रतिबंध कब लगा, किस पर लगा दिया गया है? तो निकिता खाकीमोव हैं। कहाँ की हैं? तो ये रसिया की हैं, रूस की हैं। और किसने लगाया है? तो badminton badminton world federation B W F ने। आरबीआई ने हाल ही में जुर्माना वसूली और संग्रह गतिविधियों समेत विभिन्न दिशा निर्देशों के उल्लंघन को लेकर किस पर दो दशमलव पाँच यानी कि ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो Bajaj finance limited, Bajaj finance limited पर ढाई करोड़ का जुर्माना लगाया है। किसने? RBI, reserve bank of India 1935 में बना था। इसको बैंकों का bank कहा जाता है। हेडक्वार्टर मुंबई में है और अभी जो वर्तमान में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास हैं। वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं। तो इन्होंने ढाई करोड़ जो आरबीआई है उसने ढाई करोड़ का जुर्माना लगाया है। किस पर? बजाज फाइनेंस लिमिटेड पर। बजाज फाइनेंस लिमिटेड पर लगाया है। किस लिए लगाया है? तो वसूली और संग्रह गतिविधियों समेत विभिन्न दिशा निर्देशों के उल्लंघन को लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द क्रॉनिकल ऑफ फिलैंथ्रोपी की रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में दुनिया में सबसे ज़्यादा दान किस व्यक्ति ने दिया है? तो जेफ बेजो, जेफ जेफ बेजोस ने दिया है। जेफ बेजोस ने दिया है। द क्रॉनिकल ऑफ फिलैंथ्रोपी की रिपोर्ट, रिपोर्ट किसकी? द क्रॉनिकल ऑफ फिलैंथ्रोपी की रिपोर्ट के अनुसार 2020 में दुनिया में सबसे ज़्यादा दान किसने दिया? जेफ बेजोस, जो कि अमेजन अमेजॉन के फाउंडर हैं और दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति जेफ बेजोस, इन्होंने सबसे ज़्यादा दान दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस संकट के कारण ब्रिटेन के पीएम बोरिस जॉनसन का इस माह का जिस देश का दौरा टल गया है तो भारत के लिए है ना, 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस के दिन मुख्य अतिथि के रूप में इनको इनवाइट किया था नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसको इनवाइट किया था? तो ब्रिटेन के पीएम बोरिस जॉनसन को इनवाइट किया था। लेकिन कोरोना वायरस संकट के कारण इनका भारत का दौरा जो है वो टल गया था, है ना। इसलिए जो अभी इस बार का गणतंत्र दिवस था हमारा सेवेंटी सेकेंड यानी कि बहत्तरवां गणतंत्र दिवस था, इसमें कोई भी मुख्य अतिथि नहीं थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के बढ़ते कहर के बीच ब्रिटेन के बाद अब जिस देश ने दोबारा सख्त लॉकडाउन करने का फैसला किया है तो वो है जर्मनी। जर्मनी ने कोरोना के बढ़ते कहर के बीच ब्रिटेन के बाद अब तो ये क्वेश्चन तो वैसे नहीं पूछना चाहिए मेरे हिसाब से, लॉकडाउन लागू करने का फैसला किया जर्मनी ने, ये एक न्यूज़ है लेकिन क्वेश्चन नहीं बनता है ना। क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने बर्ड फ्लू के कारण avian influenza virus avian influenza virus के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए आपदा घोषित कर दिया है। तो इस तरह से पूछा जा सकता है कि अभी एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण किस किस राज्य ने, किस राज्य ने आपदा घोषित कर दिया था, तो वो था केरल, है ना, केरल ने घोषित कर दिया था। फिर हाल ही में जिसने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक यानी कि महा मानवाधिकार का पदभार संभाला है, तो भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक का पदभार किसने संभाला है? Major general Gautam Chauhan. Major general Gautam Chauhan, तो गौतम चौहान याद रखिएगा, गौतम चौहान जो हैं इन्होंने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक का पदभार संभाला है। देश ने वर्ष 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई में 20 प्रतिशत तक यूरो, यूरो, यूरेनियम का संवर्धन शुरू कर दिया है, तो वो है ईरान। ईरान ईरान देश ने 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई में 20 प्रतिशत तक यूरेनियम का संबंध संवर्धन शुरू कर दिया है। ईरान और यूएसए के बारे में तो आप खींचातानी सुनते रहते हैं, है ना, न्यूज़ में दिन न्यूज़ में आता ही रहता है। तो ईरान इस तरह की हरकतें करता रहता है। 20 परसेंट तक यूरेनियम का संवर्धन शुरू कर दिया है, जो कि 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन है। जिस राज्य के खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर बन रहे 600 मेगावाट वाले विश्व के सबसे बड़े तैरते सौर ऊर्जा परियोजना से वर्ष 2022-23 में सौर ऊर्जा मिलने लगेगी, तो वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर बन रहे 600 मेगावाट वाले विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना। तो जो ये तैरता हुआ क्यों है? क्योंकि ये नर्मदा नदी पर ही बना हुआ है, नदी के नदी के ऊपर बना है, तो इसको इसलिए तैरता हुआ बोल रहे हैं, है ना। और खंडवा जिले, खंडवा जिला कहाँ पर आता है? तो साउथ मतलब दक्षिण में आता है, नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। ज्योतिर्लिंग है यहाँ पर, ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग है, और वहाँ पर 600 मेगावाट वाले विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना। तो एक और सौर ऊर्जा से एक फैक्ट और याद रखिएगा, जो मध्य प्रदेश का रीवा जिला है, वहाँ पर एक सौर ऊर्जा का एशिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा पार्क स्थापित किया गया है, जो कि दिल्ली मेट्रो के लिए, जो वहाँ से जो विद्युत उत्पादन होती है उनके सोलर पैनल से, उससे दिल्ली मेट्रो चलाई जाती है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है। और 600 मेगावाट इसकी क्षमता कितनी होगी, जो ये खंडवा ज़िले में नर्मदा नदी पर बन रहा है, इसकी क्षमता है 600 मेगावाट, विश्व का सबसे बड़ा है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है।
विश्व का सबसे बड़ा, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको याद रखिएगा, मध्य प्रदेश में है और ठीक है, मध्य प्रदेश की खंडवा जिले में है। उच्चायुक्त जिसे नियुक्त किया, किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत में ब्रिटेन का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया अलेक्जेंडर एलिस को। अलेक्जेंडर एलिस को भारत में ब्रिटेन का उच्चायुक्त है, ये भारत में इनको नियुक्त किया गया है, ये ब्रिटेन के हैं, ठीक है, तो ब्रिटेन के उच्चायुक्त हैं भारत में कौन? Alexander Ellis. नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने हाल ही में जिस शहर में Assam rifle public school, Assam rifle public school का खेलो इंडिया स्पोर्ट स्कूल के रूप में शुभारंभ किया, तो कहाँ पर किया है? शिलोंग में। शिलोंग कहाँ पर है? तो शिलोंग मेघालय की राजधानी है। शिलोंग कहाँ पर है? शिलोंग मेघालय की राजधानी है। यहाँ पर जो असम राइफल पब्लिक स्कूल है उसको खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में शुभारंभ किया है। किसने? खेल केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू को याद रखिएगा, इन्होंने ही जो 26 जनवरी के दिन यानी कि गणतंत्र दिवस के दिन उत्तर प्रदेश की यूपी की जो झांकी थी, जिसमें कि अयोध्या मंदिर का लोगो था, है ना, का मॉडल बना के प्रस्तुत किया गया था, तो उसको प्रथम स्थान प्रदान करने वाली भी कौन है? यही है खेल मंत्री, केंद्रीय खेल मंत्री, खेल मंत्री किरण रिजिजू, किरण रिजिजू हैं। इन्होंने क्या किया? असम राइफल पब्लिक स्कूल को खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में शुभारंभ किया है। कहाँ? शिलोंग में। शिलोंग कहाँ पर है? तो ये मेघालय की राजधानी है। बहुत बढ़िया घूमने के लिए स्थान भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई विकास bank ADB, Asian development bank ने जिस राज्य में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 10 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये जो किसी कोई bank, चाहे वो विश्व bank हो, आईएमएफ हो या एशियाई विकास bank हो, ये ये पूछा जाता है कि कितने रुपए की राशि दी है, है ना, कितने रुपए की राशि दी है, तो 10 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, हिमाचल प्रदेश को दिए हैं। एशियाई विकास bank यानी कि एडीबी ने हिमाचल राज्य को बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 10 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। में जिनके लिए किराए में मिलने वाली छूट को बंद कर दिया है, तो खिलाड़ियों को, जो खिलाड़ियों को मिलने वाली छूट थी, किराए में छूट मिला करती थी, मतलब कि टिकट में, किराया का मतलब क्या है यहाँ पर, सीधे सीधे रिजर्वेशन या टिकट से है, उसमें जो छूट मिलती थी उसको बंद कर दिया किसने? railway, रेल मंत्रालय ने। रेल मंत्रालय की बात आई तो रेल मंत्री कौन है हमारे? पीयूष गोयल हैं। पीयूष गोयल हैं। रेल, केंद्रीय रेल मंत्री कौन है हमारे? पीयूष गोयल हैं। तो जो खिलाड़ी, खिलाड़ियों को मिलने वाली छूट को इन्होंने बंद कर दिया है।
जिस देश के प्रतिष्ठित गायक गोरी मार्सडन मार्सडन का अठहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया तो इंग्लैंड पढ़ के छोड़ दीजिए बिल्कुल कि गायक थे, है ना, गेरी मार्स मार्सडन गायक थे, अठहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया, इंग्लैंड के थे। एशियाई विकास bank एडीबी असम में बिजली उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए जितने करोड़ डॉलर का कर्ज देगा, ये भैया जितने करोड़ डॉलर का कर्ज देगा तो किसको दे रहा है? ये असम को दे रहा है। तेईस दशमलव एक करोड़ डॉलर, तेईस दशमलव एक करोड़ डॉलर तो किस लिए दे रहा है? बिजली उत्पादन की क्षमता को बढ़ाने के लिए तेईस दशमलव एक करोड़ डॉलर दे रहा है एशियन डेवलपमेंट bank एडीबी असम में बिजली उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए दे रहा है। और अभी इसके पहले ही अपन ने पढ़ा है क्या कि जो जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए, बागवानी फसलों को बढ़ावा देने के लिए 10 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किसने किया है? तो वो है एशियन डेवलपमेंट bank और हिमाचल प्रदेश के बीच में। एशियन डेवलपमेंट एडीबी और हिमाचल प्रदेश के बीच में हुआ है 10 मिलियन डॉलर का, 10 मिलियन डॉलर का समझौता। और एशियन डेवलपमेंट bank और असम गवर्नमेंट के बीच कितने का हुआ है? तो ये हुआ है तेईस दशमलव एक करोड़ डॉलर का, तेईस दशमलव एक करोड़ डॉलर का। जो हिमाचल प्रदेश है वहाँ बागवानी बागवानी फसलों को प्रोत्साहन देने के लिए और असम में बिजली उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के लिए। तो ये सब याद रखिएगा। एशियन डेवलपमेंट bank का इसने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है, एक शब्द को बदल दिया भैया, ऑस्ट्रेलिया ने बदल दिया अपने राष्ट्रगान को, ठीक है। जिस राज्य सरकार ने किसानों की आय को दोगुना करने हेतु एक विशेष विशेष कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है तो उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने किसानों की आय को दोगुना करने हेतु एक विशेष कार्यक्रम की शुरुआत की है, वो है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट क्या कर रही है कि किसानों की आय को दोगुना करने के प्रयास से एक विशेष कार्यक्रम शुरू कर रही है, ठीक है। एमएसपी दे दीजिए भाई, भाई साहब, एमएसपी पे कानून बना दीजिए, वही बहुत बड़ा कार्यक्रम हो जाएगा। पे नहीं लेना है, उत्तर प्रदेश के बारे में जान जाता है योगी आदित्यनाथ, है ना, यहाँ अपन पढ़ रहे हैं, राजनीति नहीं करनी है। योगी आदित्यनाथ हैं यहाँ के, और जो राज्यपाल हैं तो राज्यपाल कौन है? राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों की राज्यपाल हैं। अगर बात करें तो सीटों की, तो सीटों में यहाँ यूपी में सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें हैं, सभी राज्यों से ज़्यादा अस्सी, राज्यसभा की कितनी है तो थर्टी वन है, ठीक है। और उम्मीदों का प्रदेश तो है ही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह वह देश जिसने हाल ही में हिंद महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बड़ा, एक बेड़ा तैनात किया है, तो वो है चीन। चीन ने, अभी तक आपने सुना होगा कि जो ड्रोन होते हैं, ड्रोन सिर्फ हवा में उड़ते हैं, लेकिन चीन एक, चीन ने क्या किया कि हिंद महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बेड़ा तैनात किया है चीन ने। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस केंद्रीय मंत्री में वर्चुअल एग्री इंडिया हैकाथॉन 2020 का उद्घाटन उद्घाटन किया है, तो यह नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर ने वर्चुअल एग्री इंडिया हैकाथॉन 2020 का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, virtual agri virtual agri India hackathon 2020 का उद्घाटन किसने किया है? वो किया है नरेंद्र सिंह तोमर ने। नरेंद्र सिंह तोमर कौन है? तो ये हमारे केंद्रीय कृषि मंत्री हैं, केंद्रीय कृषि मंत्री, केंद्रीय कृषि मंत्री हैं और ये मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह देश जिसने हाल ही में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए मलाला यूसुफ जई अधिनियम पारित किया है, तो वो है अमेरिका। अमेरिका ने मलाला यूसुफ जई अधिनियम पारित किया है पाकिस्तानी महिलाओं के लिए, पाकिस्तानी महिलाओं के लिए मलाला यूसुफ जई अधिनियम पारित किया है, तो वो है अमेरिका ने। अमेरिका ने ऐसा किया है। मलाला यूसुफ जई को आप सभी जानते होंगे, जो जो हमारे मध्य प्रदेश <clears throat> मध्य प्रदेश स्टेट है, तो मध्य प्रदेश में सबसे पहले किसको मिला? कैलाश सत्यार्थी का नाम सुना होगा। उनका बच्चों के लिए जो आंदोलन था, है ना, बचपन बचाओ आंदोलन, बचपन बचाओ आंदोलन, तो उसके लिए कैलाश सत्यार्थी, कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई, मलाला यूसुफजई और किसको, कैलाश सत्यार्थी को संयुक्त रूप से क्या नोबेल प्राइज़ दिया गया था। कौन सा नोबेल प्राइज़? शांति का, शांति का नोबेल प्राइज़ मिला था इन दोनों को मिलाकर के। तो मला, मला, मलाला यूसुफजई अधिनियम पारित किया है कहाँ? पाकिस्तान की। और ये मलाला यूसुफजई कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये पाकिस्तान की हैं। कैलाश सत्यार्थी मध्य प्रदेश यानी कि भारत के हैं, ये भारत के मध्य प्रदेश स्टेट से बिलोंग करते हैं। इन दोनों को मिला था। तो जो अमेरिका है, हमारा क्वेश्चन क्या है कि अमेरिका ने पाकिस्तानी महिलाओं के लिए मलाला यूसुफजई अधिनियम पारित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस राज्य सरकार ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की है, तो राजस्थान, राजस्थान गवर्नमेंट ने, राजस्थान गवर्नमेंट ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की है। ठीक है, तो ये खेलों, खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देने के लिए ऐसा किया जा रहा है, क्योंकि जो भारत में देखा होगा तो खेलों, जो गेम्स होते हैं, गेम्स के लिए उतनी ज़्यादा रुचि नहीं देखी जाती बच्चों में, है ना। उसको बढ़ावा देने के लिए Khelo India youth games, Khelo India कार्यक्रम, ये सब चलाए जा रहे हैं। तो उसके पीछे एक ही पर्पस है कि भारत के जो खिलाड़ी हैं वो हर क्षेत्र में, चाहे वो ओलंपिक हो, चाहे एशियन डेवलपमेंट के एशियन गेम्स हों, चाहे वो कोई सा भी गेम हो, किसी भी गेम में पीछे ना रहे, है ना, इसलिए ये सब किया जा रहा है। तो ओलंपिक इसी चरण, इसी चरण में राजस्थान की गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो भी खिलाड़ी कहाँ का, राजस्थान का स्वर्ण पदक जीतेगा किसमें, ओलंपिक में, उसको तीन करोड़ रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट का नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के नए वायरस, कोरोना के नए वायरस के खतरे को देखते हुए जिस देश में लगभग डेढ़ महीने के विगत सख्त लॉकडाउन का ऐलान किया गया है तो ब्रिटेन है। ब्रिटेन अभी पहले क्वेश्चन था, ब्रिटेन के बाद किसने, तो जर्मनी ने किया गया था। ठीक है, तो ये एक न्यूज है, इससे क्वेश्चन बनना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन फिर भी पढ़ लीजिए, याद मतलब दिमाग में रहना चाहिए कि कोरोना के नए वायरस के खतरे में देखते हुए ब्रिटेन ने डेढ़ महीने के सख्त लॉकडाउन का ऐलान किया है। चलिए, तो ये फेवरेट खिलाड़ी आ गए हैं आप सभी के, मेरे भी। वह खिलाड़ी जो टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए सात हज़ार रन बनाने वाले तीसरे खिला तीसरे खिलाड़ी हैं। सात हज़ार रन बनाने वाले तीसरे तीसरे खिलाड़ी हैं किसमें, टेस्ट में, तो वो हैं केन विलियमसन। केन विलियमसन हैं, न्यूजीलैंड के हैं ये, न्यूजीलैंड की तरफ से क्रिकेट खेलते हैं ना, क्रिकेट खेलते हैं। टेस्ट मैच किसमें होता है, टेस्ट क्रिकेट में। तो सात हज़ार तीसरे खिलाड़ी हैं केन विलियमसन। अखिल भारतीय शतरंज महासंघ आई ए आई सी एफ, अखिल भारतीय शतरंज महासंघ के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, तो ये हैं संजय कपूर। संजय कपूर को क्या बनाया गया है, अखिल अखिल भारतीय शतरंज महासंघ का अध्यक्ष बनाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, अखिल भारतीय शतरंज महासंघ, शतरंज महासंघ के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं डॉक्टर संजय कपूर। डॉक्टर संजय कपूर, याद रखिएगा, डॉक्टर संजय कपूर अखिल भारतीय शतरंज महासंघ के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जिस जिस राज्य के पोंग बांध में रहस्यमय परिस्थितियों में सत्रह सौ से अधिक प्रवासी पक्षियों की मौत हो गई तो वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के पोंग बांध में रहस्यमय परिस्थितियों में सत्रह सौ से अधिक प्रवासी पक्षियों की मौत हो गई और ये हुआ है हिमाचल प्रदेश। प्रवासी पक्षी का मतलब ये होता है कि जो ये हमारी मान लीजिए कंट्री है, ये विदेश, ये बाकी दुनिया का हिस्सा है, यहाँ से जो पक्षी होते हैं, क्या होता है, कई पक्षियों को पसंद होती है ठंडी, लेकिन जहाँ वो हैं, जहाँ के वो मूल रूप से हैं, वहाँ पर गर्मी पड़ने लगी तो वो उस जगह को छोड़ करके ऐसी जगह आ जाएंगे जहाँ पे अभी ठंडी पड़ रही है। जैसे कि अभी ठंडी पड़ रही है तो यहाँ आ गए अभी ठंडी, फिर जब यहाँ गर्मी पड़ेगी तो कहीं भी ठंडी पड़ेगी तो वहाँ चले जाएंगे। इस तरह से जैसे जैसे जलवायु परिवर्तन होता है तो वो अपने हिसाब से, जो उनके हिसाब से जलवायु होगी वहाँ ऐसे पलायन करते रहते हैं, तो उनको बोलते हैं प्रवासी पक्षी, है ना। तो प्रवासी पक्षी, इनकी रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो गई है, सत्रह सौ से अधिक प्रवासी पक्षियों की मौत हो गई है हिमाचल प्रदेश में। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और चिंता का विषय है कि ऐसा क्यों हो रहा है। और आपने हाल ही में सुना होगा <clears throat> कि जो H one N one वार H one N one virus है, जिससे कि बर्ड फ्लू होता है, बर्ड फ्लू ये पक्षियों में, पक्षियों की पक्षियों से फैल रहा है, यानी कि पक्षियों की मौत हो जा रही है और जो पक्षी उस पक्षियों के जो संपर्क में आता है उनको हो जा रहा है। तो आपको भी सतर्क रहना है। H one N one virus bird flu ये पक्षियों से फैल रहा है और ये हिमाचल प्रदेश में सत्रह सौ अधिक प्रवासी पक्षियों की मौत हो गई है रहस्यमय परिस्थितियों से।
वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पाँच जनवरी को कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पाँच जनवरी को कोची मंगलूर मंगलुरु, तो कोची कोची देखिए तमिलनाडु में है, मंगलुरु कहाँ है? बेंगलोर में है ना, ए सॉरी कर्नाटक में है, ठीक है। तो तमिलनाडु कहाँ पर है? अगर भारत को देखा जाए तो ऐसे है ना, तो तमिलनाडु यानी कि यहाँ पर, यहाँ पर स्थित है तमिलनाडु, और कर्नाटक को देखा जाए तो यहाँ है, है ना। तो यहाँ से ऐसे पाइपलाइन बन, बन रही है। इस पाइपलाइन को किसके लिए बन रही है? प्राकृतिक गैस के लिए, है ना, नेचुरल गैस के लिए बन रही है पाइपलाइन। और इसका उद्घाटन किसने किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। वियतनाम ने हाल ही में आ, अपनी आकर्षक कीमतों के कारण जिस देश से खाद्यान्न विशेषकर चावल खरीदना शुरू किया है तो भारत ने। आकर्षक कीमतों का मतलब है सस्ते रेट में, है ना। आकर्षक कीमतों का मतलब क्या है? सस्ते रेट में चावल खरीदना कहाँ से शुरू कर दिया? तो भारत से शुरू कर दिया। किसने? वियतनाम ने। सबसे ज़्यादा जो वर्ल्ड में सब, भारत में सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली जो फसल है वो भी क्या है? चावल है, ठीक है। चावल सबसे ज़्यादा खाते हैं अपने यहाँ पर, चावल ही खाते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इसलिए मैं बता देता हूँ। चावल जो कि एक खरीफ फसल है ना, चावल कौन सी है? खरीफ फसल है। चावल, चावल का रिसर्च सेंटर कहाँ है? तो वो है कटक। कटक जो कि कहाँ पर है? उड़ीसा में है, उड़ीसा में है। चावल का रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? उड़ीसा में है। और चावल में जो चावल के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है तो वो है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल है फर्स्ट नंबर पर, ठीक है। पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान पर है। चावल का रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? कटक में, उड़ीसा में है। और भारत में सबसे ज़्यादा खाए जाने वाला खाद्यान्न कौन सा है? तो वो भी चावल है। तो वियतनाम को अब हम एक्सपोर्ट करेंगे, यानी कि निर्यात करेंगे क्या? चावल। आकर्षक कीमतों का मतलब क्या? सस्ते में मिल रहा है ना, इसलिए यहाँ से ले रहे हैं। विश्व ब्रेल दिवस जिस दिन मनाया जाता है तो चार जनवरी, चार, चार जनवरी को, चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। आपने लुइस ब्रेल, लुइस ब्रेल का नाम सुना होगा। इन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर चार जनवरी को ब्रेल दिवस मनाया जाता है। लुइस ब्रेल कौन है तो क्यों मनाया जाता है? भाई इन्होंने कुछ तो किया होगा। तो लुइस ब्रेल फाउंडर हैं, या कहना चाहिए कि निर्माता हैं किसके? ब्रेल लिपि के। ब्रेल लिपि के निर्माता कौन है? तो ये हैं लुइस ब्रेल। इन्हीं की जन्मतिथि के, के कारण चार जनवरी को वर्ल्ड ब्रेल डे के रूप में मनाया जाता है। तो ये जो ब्रेल लिपि होती है ये किसके लिए काम आती है? तो वो आती है जो नेत्रहीन होते हैं, नेत्र, नेत्रहीन व्यक्ति होते हैं उनके लिए, उनके लिए काम में आती है ब्रेल लिपि, है ना। और इसको किसने, इस, इसको किसने खोजा है? तो इसका, इसके जो निर्माता हैं वो कौन है? तो लुइस ब्रेल हैं।
हाल ही में घोषणा की कि वह तमिल भाषा और संस्कृति की रक्षा के लिए एक तमिल एकेडमी की स्थापना करेगी, तो वो है दिल्ली। दिल्ली में तमिल एकेडमी की, तमिल भाषा और संस्कृति की रक्षा के लिए एक तमिल एकेडमी की स्थापना करेगी, दिल्ली में करेगी। ठीक है, दिल्ली गवर्नमेंट। दिल्ली के सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल हैं दिल्ली के सीएम। इन्होंने घोषणा की है कि तमिल भाषा और संस्कृति की रक्षा के लिए दिल्ली में तमिल एकेडमी स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के विकास के लिए जितने करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है, तो अट्ठाईस हज़ार चार सौ रुपये की, अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए की केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के विकास के लिए <clears throat> मंजूरी दे दी है अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए की। ने वित्त वर्ष 2020-21 में जीडीपी 2020-21 में जीडीपी की विकास दर जितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है, तो सात दशमलव सात प्रतिशत, दो हज़ार बीस इक्कीस में सात दशमलव सात प्रतिशत जीडीपी की विकास दर रहने की बात की है। तो जीडीपी की बात करें तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट इसका फुल फॉर्म होता है, सकल घरेलू आय होती है सात दशमलव सात रहने की, ये माइनस नहीं लगाया ना, डैश है यहाँ पे, सात दशमलव सात प्रतिशत रहेगी दो हज़ार बीस इक्कीस में। अभी हाल ही में आईएमएफ ने भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी जारी किया था एक आंकड़ा, जिसमें भारत की 2021 के कैलेंडर वर्ष में सात दशमलव तीन परसेंट, सात दशमलव तीन percent GDP growth, growth rate रहने वाला है, सात दशमलव तीन परसेंट रहने वाला है। ये घोषणा की थी या अनुमान लगाया था। जिस मशहूर फैशन डिजाइनर का तमिलनाडु के कोयम्बटूर में निधन हो गया, तो ये सत्यपाल हैं। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपने भारत से बिलोंग करते हैं ना, तमिलनाडु के कोयम्बटूर में निधन हो गया किसका? फैशन मशहूर फैशन डिजाइनर थे सत्यपाल। लद्दाख में सिंधु नदी पर 144 मेगावाट की जितने जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है, तो आठ। लद्दाख में सिंधु नदी पर 144 मेगावाट की आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है। यह है ब्लूमबर्ग, ब्लूम, ब्लूमबर्ग की तरफ से जारी की जाने वाली अरबपतियों की सूची में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं, तो एलन मस्क। ठीक है, एलन मस्क बन गए हैं दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति। और इससे पहले के कौन थे, तो सेफ जोसेफ थे, है ना, जो अमेजन के फाउंडर हैं, उनको पीछे छोड़ते हुए एलन मस्क दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। कोरिया और जिस देश ने संयुक्त रूप से वायु सेना अध्यास, सेना अभ्यास किया, तो कोरोना महामारी के बीच दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया है, है ना, और संयुक्त रूप और अमेरिका ने संयुक्त रूप से वायु सेना अभ्यास किया है। राज्य के मुख्यमंत्री ने, मंत्री नवीन पटनायक ने भुवनेश्वर में देश के पहले फायर पार्क का ऑनलाइन लोकार्पण किया, तो उड़ीसा, उड़ीसा गवर्नमेंट। मैं कई बार बता चुका हूँ कि यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, नवीन पटनायक है। उड़ीसा की राजधानी क्या है, भुवनेश्वर है, तो भुवनेश्वर है, भुवनेश्वर में ही पहले फायर पार्क का ऑनलाइन लोकार्पण किया है मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने। उड़ीसा से जितने भी फैक्ट आते हैं बता देते हैं। यहाँ का जो फोक डांस है ओडिसी है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन कौन सा है कि जो सूर्य मंदिर कोणार्क है वो कहाँ पर है? उड़ीसा में है। विश्वनाथ का मंदिर जो बालाजी विश्वनाथ हैं वो कहाँ पर हैं? तो उड़ीसा में है। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अपन ने पढ़ा है कि चावल का रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? तो वो कटक उड़ीसा में ही है। इस दिन किस दिन मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है नौ जनवरी को। नौ जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? तो क्योंकि नौ जनवरी को हमारे जो राष्ट्रपिता हैं महात्मा गांधी, वो दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे। दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे? नौ जनवरी को। तो इस दिन को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में। कोहली ने जिस राज्य के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है तो तेलंगाना। तेलंगाना जो कि नवनिर्मित राज्य है, है ना, 2013 में बना था। तो हेमा कोहली ने जिस राज्य के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है तो वो है तेलंगाना की चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है हेमा कोहली ने। अगर तेलंगाना की बात करें तो राजधानी क्या है? हैदराबाद है, है ना, और चंद्रशेखर राव यहाँ के सीएम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यू एन एस सी, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद जो कि यू एन ओ का एक पार्ट है, में अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत का जितने साल का कार्यकाल चार जनवरी 2021 से शुरू हो गया, दो साल। आंसर हो जाएगा दो साल। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत का जितने साल का कार्यकाल चार जनवरी 2021 से शुरू हो गया है तो वो है दो साल। दो साल का कार्यकाल चार जनवरी से शुरू हो गया। चार जनवरी से लेकर के चार जनवरी 2021 से लेकर के अगले दो साल तक अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत <clears throat> रहेगा, अस्थायी सदस्य के तौर पर रहेगा। किसका? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद U N S C, United Nation Security Council. Next question है, हाल ही में जिसने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक मानवाधिकार का पदभार संभाला है तो गौतम चौहान, इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो गौतम चौहान, मेजर जनरल गौतम चौहान भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक का पदभार संभाला है। क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश ने वर्ष 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई में 20 प्रतिशत तक यूरेनियम का संवर्धन शुरू कर दिया है तो वो है ईरान। ईरान ने कर दिया है हाल ही में। ईरान ने 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई में 20, ये क्वेश्चन भी पहले डिस्कस कर चुके हैं, है ना। मुख्य न्यायाधीश के रूप में जिसे नियुक्त किया गया है तो वो है अरूप गोस्वामी। अरूप गोस्वामी को आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। बार अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर नियुक्त किया गया है तो वो है नैन्सी पेलोसी। अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर नियुक्त किया गया है किसे? नैन्सी पेलोसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और जिस देश ने मध्यम रेंज की सतह से हवा में हवा हवा में मार करने वाली missile M R A M R S A M रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है तो वो है इजराइल।
भारत और इजराइल ने मध्यम रेंज की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल, हवा सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल, इसका नाम क्या है? M R S A M, M R लिख देता हूँ, M R S A M रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है भारत और इजराइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने western dedicated freight corridor W D F C के 306 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी मदार खंड का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के 306 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी मदार खंड का उद्घाटन किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने देश के कुछ राज्यों में बर्ड फ्लू के मद्देनजर राज्य सरकार द्वारा दिए गए उपायों की निगरानी के लिए जिस शहर में नियंत्रण कक्ष स्थापित किया है? नई दिल्ली में, नई दिल्ली में। समाप्त कर दिया है तो कजाकिस्तान है, कजाकिस्तान ने मृत्यु दंड को समाप्त कर दिया है। किसान सूर्योदय योजना लागू की है तो यह है गुजरात। गुजरात ने किसान सूर्योदय योजना लागू की है। ठीक है, तो किसानों की आय को दोगुना करने के लिए महत्वपूर्ण शुरुआत किसने की है? तो वो है यूपी ने, है ना, उत्तर प्रदेश सरकार ने। और किसान सूर्योदय योजना कहाँ लागू की गई है? तो गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और जिस देश के बीच निर, निर्दिष्ट कुशल कामगारों की सहभागिता से जुड़े समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर की मंजूरी प्रदान की है? राइट आंसर है जापान। जापान और भारत के बीच निर्दिष्ट कुशल कामगारों की सहभागिता से जुड़े समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर की मंजूरी प्रदान की है किसने? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने। आरबीआई ने हाल ही में जुर्माना वसूली और संग्रह गतिविधियों समेत विभिन्न दिशा निर्देशों के उल्लंघन को लेकर जिस पर 2.5 यानी कि ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया तो Bajaj finance limited, repeated question है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका के जिस उनतीस वर्षीय बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है तो वो है जेहान जयसूर्या, जेहान नहीं, सेहान जयसूर्या। सेहान जयसूर्या सूर्या ने, जो कि श्रीलंका के खिलाड़ी हैं, नाम से ही पता चल जाएगा जयसूर्या, है ना। श्रीलंका के जिस उनतीस वर्षीय बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है तो वो है सेहान जयसूर्या। और हाल ही में आपने सुना होगा जो हमारे हमारे देश के पार्थिव पटेल हैं, पार्थिव पटेल जो विकेट कीपर और बैट्समैन थे पार्थिव पटेल, इन्होंने भी इन्होंने भी हाल ही में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। तो पार्थिव पटेल अपने भारत के हैं, इन्होंने क्रिकेट के सभी फा, फा, सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। सेहान जयसूर्या जो कि श्रीलंका के हैं, उनतीस वर्षीय बल्लेबाज हैं, इन्होंने क्रिकेट से संन्यास ले लिया है।
और एक और अभी चर्चे में थे, तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है लसित मलिंगा। लसित मलिंगा जो कि कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये भी श्रीलंका के खिलाड़ी हैं। ये T twenty, one day, ODI इसमें तो पहले ही संन्यास ले चुके थे, है ना, और टेस्ट से इससे संन्यास ले चुके थे, लेकिन हाल ही में इन्होंने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से भी संन्यास ले लिया है। फ्रेंचाइजी क्रिकेट का मतलब होता है कि जैसे आईपीएल में ये खेलते थे मुंबई इंडियंस की तरफ से, लेकिन इस वर्ष के मैचों में आपने देखा होगा कि लसित मलिंगा नहीं खेले, है ना। तो इन्होंने जो है लसित मलिंगा ने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से भी संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के चार बार के पूर्व मुख्यमंत्री एवं कांग्रेस के जिस दिग्गज नेता का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया, तो वो है कौन? माधव सिंह सोलंकी। माधव सिंह सोलंकी इनका निधन हो गया। जिस दिन मनाया जाता है तो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है दस जनवरी को। इसमें कंफ्यूजन होता है सभी को, दस जनवरी को जो मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस है ये ये विश्व हिंदी दिवस है दस जनवरी वाला, और जो चौदह सितंबर को मनाया जाता है, जो चौदह सितंबर को वो राष्ट्रीय हिंदी दिवस है, है ना। तो ये हमारा हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को, और वर्ल्ड का हिंदी दिवस मनाया जाता है दस जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका ने जिस देश के साथ राजनयिकों के आपसी संपर्क बहाली पर लगे सभी प्रतिबंध हटा दिए हैं, तो वो है ताइवान। ताइवान पर, ताइवान पर जो भी प्रतिबंध लगे हुए थे उसको अमेरिका ने हाल ही में समाप्त कर दिया है। भारत ने गणतंत्र दिवस पर जिस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में आने का न्योता दिया है, तो वो है सूरीनाम के राष्ट्रपति को दिया था। पहले किसको दिया था? तो दिया था ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को, है ना। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को दिया था। फिर उनकी कोरोना काल के कारण स्थगित हो कर दिया उन्होंने, यानी कि कैंसिल कर दी यात्रा। उसके बाद फिर गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में न्योता दिया था किसने? भारत ने सूरीनाम को। सूरीनाम के राष्ट्रपति को न्योता दिया था। फिर आखिरी में इन्होंने भी क्या किया, स्थगित कर दी। तो हमारे जो गणतंत्र दिवस था, बहत्तरवां गणतंत्र दिवस था, इस पर कोई भी मुख्य अतिथि नहीं था, ठीक है। सबसे पहले ब्रिटे-, ब्रिटिश के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को बुलाया गया तो वो नहीं आ सके। फिर सूरीनाम के राष्ट्रपति को बुलाया गया तो वो भी, उन्होंने भी अपनी यात्रा कैंसिल कर दी, इसलिए कोई नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्व भारतीय कप्तान एम एस धोनी इंस्टाग्राम पर जब क्रिकेटर के बाद, जिस क्रिकेटर के बाद तीन करोड़ से ज़्यादा फॉलोअर्स वाले दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं, तो नंबर एक पर तो विराट कोहली हैं, है ना, कोहली अपना।
कैप्टन है अपनी टीम इंडिया का। तो जो खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट में 6000 रन बनाने वाले ग्यारहवें भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं तो वो हैं चेतेश्वर पुजारा। चेतेश्वर पुजारा, इनका नाम आप सिर्फ टेस्ट पर ही लिख लीजिए, टेस्ट क्रिकेट हो ना तो चेतेश्वर पुजारा आउट ही नहीं होते हैं जल्दी। जो खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट में 6000 रन बनाने वाले ग्यारहवें भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं वो हैं चेतेश्वर पुजारा। ये आगे रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं, है ना। इनका खेल देखिएगा कभी। जिस देश की सेना ने स्वदेशी रूप से विकसित guided multi launch rocket system Fateh one का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया है तो वो है पाकिस्तान। नाम से ही पता चल रहा है फतेह, उर्दू भाषा का शब्द है ना फतेह, तो ये पाकिस्तान में ही होगा। फतेह वन का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया गया है कहाँ पर? पाकिस्तान पर। जिस देश की सेना ने स्वदेशी रूप से विकसित guided multi launch rocket system Fateh one का सफल उड़ान परीक्षण पूरा किया है तो वो है पाकिस्तान। यहाँ की मिसाइलों के नाम भी यही होते हैं, बाबर, बाबर के नाम पर रहती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन है, वह भारतीय बल्लेबाज जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सभी प्रारूपों में सौ छक्के लगाने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी बन गया तो वो है रोहित शर्मा। सौ छक्के लगाने वाले विश्व का पहला खिलाड़ी बन गया है रोहित शर्मा। मुंबई इंडियंस के कप्तान है रोहित शर्मा और भारतीय टीम के लिए खेलते हैं। वह भारतीय बल्लेबाज जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सभी प्रारूपों में, सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ की बात हो रही है, है ना, छक्के तो उनने बहुत जड़े हैं, आते हैं तो फिर धमाल ही मचा देते हैं वनडे में। सभी प्रारूपों में सौ छक्के लगाने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी बन गया वो है रोहित शर्मा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के अट्ठाईसवें महानिदेशक के रूप में जिसे नियुक्त किया गया है तो सुबोध कुमार जायसवाल को, सुबोध कुमार जायसवाल को नियुक्त किया गया है सीआईएसएफ के महानिदेशक के रूप में। नंबर कभी कभी पूछ ले तो अट्ठाईसवें नंबर के हैं ये महानिदेशक कौन है? Subodh Kumar Jaiswal, CISF central industrial security force. Next question है, दुर्लभ धातु वेनेडियम, ठीक है, दुर्लभ धातु वेनेडियम जिस भारतीय राज्य में पाया जाता है तो वो है अरुणाचल प्रदेश। सबसे पूर्वी पूर्वी स्टेट है ना हमारा अरुणाचल प्रदेश, तो भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है वेनेडियम, है ना। क्वेश्चन है, भारत के जिस राज्य ने बर्ड फ्लू के कारण एहतियात के तौर पर पड़ोसी राज्यों में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है तो गोवा। पड़ोसी राज्यों से प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है गोवा ने, किसके कारण? बर्ड फ्लू के कारण। है। खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट में खेलने वाली महिला और पुरुष टीमें क्रमशः हैं तो दो महिला और ग्यारह पुरुष टीमें हैं। खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट कहाँ पर हुआ था? लद्दाख में हुआ था, ये लद्दाख में हुआ था। जीता किसने था? तो आईटीबीपी ने जीता था। खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट में खेलने वाली महिला और पुरुष टीमों हैं तो दो महिला टीमें थीं, दो आइस हॉकी टूर्नामेंट में दो महिला टीमें थी और ग्यारह पुरुष टीमें थी, याद रखिएगा।
ये भी मिलता जुलता क्वेश्चन है कि कारगिल लद्दाख में आयोजित खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट में कितनी कुल टीमों, तो देखिए दो, दो फीमेल की टीमें थी और ग्यारह मेल की टीमें थी, टोटल कितनी हो गई, तेरह टीमें। तो तेरह टीमों ने हिस्सा लिया था किसमें, खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट में, जो कि कहाँ हुआ था, लद्दाख में। लद्दाख में भी कहाँ, तो कारगिल, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा में आयोजित होने वाला भारत का इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जिस तारीख को समाप्त होगा, तो 24 जनवरी 2021 को समाप्त होगा। गोवा में आयोजित होने वाला भारत का इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 24 जनवरी 2021 को समाप्त हो चुका है। भारत के इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में जिस देश को कंट्री इन फोकस चुना गया है तो वो है बांग्लादेश। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ होते हैं, तो ये होते हैं गोवा में। गोवा, गोवा जो कि सबसे छोटा स्टेट है हमारे देश का, सबसे छोटा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश कौन है, गोवा। नगरीकरण में नंबर एक पर कौन है, तो वो गोवा। फिर जीडीपी के मामले में सबसे नंबर एक पर है तो वो है गोवा। इक्यानवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ हुए, गोवा में। और कंट्री इन फोकस के रूप में किसे चुना गया, तो बांग्लादेश को। कब समाप्त हुए, चौबीस जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और चीन के बीच गलवान वैली झड़प जिस तारीख को हुई थी, तो 15 जून 2020 को हुई थी। ये तो किसी को नहीं बोलती होगी, है ना। भारत और चीन के बीच जो गलवान वैली में झड़प हुई थी वो कब हुई थी, 15 जून 2020 को, 15 जून 2020 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए अमेरिकन राष्ट्रपति जो बिडेन है, है ना, किस तारीख को कारोबार संभालेंगे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है किस तारीख को, बस इतना याद रखिएगा कि जो है, ये पूछ सकता है अमेरिका के नए नए निर्वाचित राष्ट्रपति कौन है, तो जो बिडेन हैं। अगर उपराष्ट्रपति पूछा जाए तो भारतीय मूल की कमला हैरिस हैं, कमला हैरिस हैं, ये भारतीय मूल की हैं, ठीक है, तो ये पूछा जा सकता है। बाकी ये तो 20 जनवरी 2021 है। कार्यभार, कार्यभार से एक क्वेश्चन और याद आता है कि राष्ट्रपति, अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, तो ये होता है 4 वर्ष का। जो बिडेन किसकी जगह लेंगे, तो डोनाल्ड ट्रंप की, है ना, मस्त मौला इंसान है वो भी ट्रंप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागर अन्वेषिका की लंबाई जितने मीटर है, तो सागर अन्वेषिका की लंबाई है 43 मीटर, 43 मीटर है सागर अन्वेषिका की लंबाई। मोस्ट इंपॉर्टेंट रख लीजिए, मिल ही जाएगा किसी एग्जाम में आपको कि सागर अन्वेषिका की लंबाई कितने मीटर है, 43 मीटर। भारत के केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने जिस तटीय अन्वेषण वाहन को राष्ट्र को समर्पित किया है तो उसका नाम है सागर अन्वेषिका। अभी इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन था, सागर अन्वेषिका की लंबाई कितनी है, 43 मीटर है। और जो ये सागर अन्वेषिका है वो इसको किसने, भारत के केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने तटीय अन्वेषण को, तटीय अन्वेषण के लिए राष्ट्र को समर्पित किया है। तो तटों में जो अन्वेषण का मतलब होता है कि नज़र रखना, निगरानी करने के लिए सागर अन्वेषिका का को समर्पित किया है, यानी कि लॉन्च किया। किसने? डॉक्टर हर्षवर्धन ने, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्ष डॉक्टर हर्षवर्धन ने। है भारत की गणतंत्र दिवस परेड 2021 में जिस देश की सैन्य टुकड़ी भाग लेगी तो बांग्लादेश है, बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी भाग, भाग लेगी। अभी जो हमारे इक्यानवे फिल्म समारोह हुए हैं, फिल्म फेस्टिवल समारोह हुआ है कहाँ पर? गोवा के अंदर। तो उसमें भी जो स्टेट का नाम था, है ना, किसको स्टेट आएगा, कौन सा उससे गोवा में हुए हैं 51, उसमें कंट्री इन फोकस में कौन चुना गया था? क्या है? कंट्री इन फोकस में, तो उस उसमें भी चुना गया था बांग्लादेश को। और गणतंत्र दिवस में परेड के परेड के लिए भाग लेगी कौन, जिस देश की सैन्य टुकड़ी भाग लेगी तो वो है बांग्लादेश। में कमेंट करके जवाब दीजिएगा, शेख हसीना कौन है? बांग्लादेश की है ना, शेख हसीना कौन है? कि जिस राज्य ने मौजूदा शैक्षणिक सत्र में मैट्रिक के छात्रों के लिए परीक्षा शुल्क माफ कर दिया है तो वो है ओडिशा। मैट्रिक छात्रों के लिए, मैट्रिक का मतलब होता है कि टेंथ के, है ना, भारत के जिस राज्य में मौजूदा शैक्षणिक सत्र में मैट्रिक के छात्रों के लिए, मैट्रिक टेंथ ट्वेल्थ वालों के, टेंथ ट्वेल्थ वालों के बच्चों के लिए परीक्षा शुल्क माफ कर दिया है तो वो है उड़ीसा गवर्नमेंट। ठीक है, हमारे कॉलेज में तो ज़्यादा लग रही है इस साल, पहले लगती थी ढाई हज़ार, अब लग रही है तीन हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का जो राज्य वर्ष है 2023 में, भारत का जो राज्य वर्ष 2023 में हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा वो है ओडिशा। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 भारत के किन जिन शहरों में आयोजित किया जाएगा तो वो है भुवनेश्वर और राउरकेला में। तो ये बड़ा क्वेश्चन हो गया है ना। भारत का भारत का 2023 में जो हॉकी विश्व कप है, हॉकी विश्व कप होना है भारत में, तो उसकी मेजबानी कौन करेगा? राज्य की बात करें तो ओडिशा करेगा। सीएम कौन है? नवीन पटनायक है। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 भारत के जिन शहरों में आयोजित किया जाएगा, तो शहर की बात करें तो एक किया जाएगा भुवनेश्वर जो कि राजधानी है ओडिशा की, और एक होगी राउरकेला में, राउरकेला में। तो भुवनेश्वर और राउरकेला, राउरकेला स्टील प्लांट का नाम सुना होगा, वो भी कहाँ पर है? ओडिशा में ही है। ठीक है, तो जो रसिया के सहयोग से चल रहा है, तो राउरकेला और भुवनेश्वर यहाँ दोनों जगह की, की जाएंगी। कमेंट में बताइए कि जो भुवनेश्वर में मैदान है हॉकी का उसका नाम और राउरकेला में जो मैदान है उसका नाम, दोनों का नाम कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तीन ही क्वेश्चन पूछूंगा, ज़्यादा नहीं पूछूंगा भाई, टेंशन नहीं लेने का। और इसके पहले उड़ीसा का नाम अपन ने किस में सुना है कि जो विश्व का सबसे बड़ा हॉकी का स्टेडियम, विश्व का, नॉट इन इंडिया, विश्व का, वर्ल्ड का सबसे बड़ा हॉकी का स्टेडियम कहाँ बनाया जा रहा है, तो वो भी उड़ीसा में ही बनाया जा रहा है।
का वैश्विक भंडार जिस देश में बनाया जा रहा है तो वो है स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड में इबोला वैक्सीन का वैश्विक भंडार बनाया जा रहा है। इबोला नाम, इबोला का तो इबोला बीमारी के बारे में सुना होगा कि उसमें एकदम किस तरह से मतलब है ना, इस तरह वायरस एकदम बड़े बड़े से दिखते हैं निकले हुए से, है ना, वही है इबोला। तो उसके लिए वैक्स वैक्सीन का वैश्विक भंडार जिस देश में बनाया जा रहा है वो है स्विट्जरलैंड। यूट्यूब ने वीडियो अपलोड करने के लिए जिस राष्ट्रपति का अकाउंट एक सप्ताह के लिए बंद कर दिया तो वो है अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप। ठीक है, ये डोनाल्ड ट्रंप है अमेरिकी राष्ट्रपति, पूर्व बोल दीजिए अब इनको, पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, मस्त मौला इंसान, इनको अब यूट्यूब में एक सप्ताह तक वीडियो नहीं डाले जाएंगे, ऐसा कर दिया था यूट्यूब ने। ठीक है, तो बात कर लेते हैं अमेरिका के अब राष्ट्रपति कौन है, तो जो बिडेन है। बार बार नाम लिया कीजिए तो याद हो जाते हैं। जो बिडेन, भारतीय मूल की कमला हैरिस उपराष्ट्रपति हैं, ठीक है। और नंबर पूछा छियालीसवें हैं, ठीक, फोर्टी सिक्स है ना, सत्रह सौ छिहत्तर में आज़ाद हुआ था। कौन? अमेरिका। इसकी खोज किसने की थी? कमेंट करके बताइएगा, कमेंट करके नहीं बताएंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलह जनवरी से भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का जो जो फेज प्रथम चरण, ये कभी नहीं पूछा जाएगा, फिर भी पढ़ देता हूँ भैया। सोलह जनवरी से भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का जो फेज चरण शुरू होगा वो है प्रथम चरण। नई विदेश व्यापार नीति जिस तारीख से लागू होगी, इंपॉर्टेंट है, नई विदेश व्यापार नीति एक अप्रैल दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस से लागू हो जाएगी। भारत की नई विदेश व्यापार नीति एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया जिस तारीख को भारत बायोटेक भारत बायोटेक हैदराबाद से दिल्ली को वैक्सीन की पहली खेप लेकर आया है वो है तेरह जनवरी दो हज़ार इक्कीस से। तेरह हज़ार दो हज़ार तेरह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को एयर इंडिया भारत बायोटेक हैदराबाद से दिल्ली को वैक्सीन की पहली खेप लेकर आया है। पढ़ के छोड़ दीजिए। इन दिनों होने वाले थाईलैंड ओपन में जो खिलाड़ी भाग लेंगे वो हैं साइना नेहवाल और एच एस प्रणॉय। साइना नेहवाल को जानते होंगे, इन्होंने पाकिस्तान पाकिस्तान में शादी की है ना, ये बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। साइना नेहवाल क्या खेलती हैं? बैडमिंटन खेलती हैं, ठीक है। और साइना नेहवाल और एच एस प्रणॉय ने थाईलैंड ओपन में भाग लेना है। थाईलैंड ओपन में भाग लेने वाले जो खिलाड़ी हैं वो हैं साइना नेहवाल और एच एस प्रणॉय। सरकार ने जिस नई नीति को लागू करने की घोषणा की है तो नई पर्यटन नीति। नई पर्यटन नीति कौन लागू करेगा? गुजरात। गुजरात के सीएम कौन है? विजय भाई रूपानी।
और अगर राज्यपाल भी बता दें, राज्यपाल भी जान लीजिए, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। राज्यपाल कौन है? राज्यपाल हैं देवव्रत। लोकसभा की सीटें भी यहाँ पे बता देता हूँ, छब्बीस हैं लोकसभा में, राज्यसभा में ग्यारह हैं। छब्बीस ग्यारह करके याद रखा कीजिए, है ना। और गुजरात किस लिए चर्चा में है तो ये कि नीचे भी डिस्कस कर चुके हैं। कृषि के लिए जो सूर्योदय नीति है, है ना, सूर्योदय नीति कहाँ पे लाई गई है तो वो है गुजरात में, किसानों के लिए लाई गई है। ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार 2020 में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर कौन सा है तो वो है Moscow. Moscow. Tom Tom traffic index के अनुसार 2020 में जब सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर कौन सा है तो वह मास्को है। मास्को रशिया की कैपिटल क्या है? मास्को, है ना। और अगर भारत की बात की जाए तो भारत में पहले स्थान पर कौन है? मुंबई, ठीक है। मुंबई को हॉलीवुड ऑफ इंडिया कहते हैं। हॉलीवुड ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? मुंबई को। तो मुंबई सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर है इन इंडिया। अगर वर्ल्ड की बात की जाए तो मास्को, याद रखिएगा दोनों को, मास्को अपने यहाँ मुंबई। भारतीय सेना दिवस जिस दिन मनाया जाता है तो पंद्रह जनवरी को। आप सभी को पता है कि पंद्रह जनवरी को जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो जनरल करियप्पा जो पहले जनरल हैं, है ना, पहले भारतीय सेना के जो लेफ्टिनेंट जनरल थे वो थे करियप्पा, है ना, उनको पंद्रह जनवरी के दिन ही कमान सौंपी थी। किसने? अंग्रेजी अंग्रेजी अंग्रेज लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल ने जनरल करियप्पा को, यानी जो कि भारत के हैं, उनको कमान सौंपी थी। वो दिन था पंद्रह जनवरी को, इसलिए पंद्रह जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। ठीक है, नौ जनवरी को क्या मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, नौ जनवरी को मनाया जाता है। इसी तरह से <clears throat> जो छब्बीस जनवरी है गणतंत्र दिवस है। पच्चीस जनवरी वोटर्स डे है, नेशनल वोटर्स डे, क्योंकि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का जो चुनाव आयोग है उसका उसका उसकी स्थापना की गई थी, नेशनल इलेक्शन कमीशन की स्थापना की गई थी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, तो पच्चीस जनवरी को नेशनल वोटर डे मनाया जाता है। ठीक है, और शिक्षा दिवस, शिक्षा दिवस सुना होगा, बालिका शिक्षा दिवस सुना होगा, तो चौबीस जनवरी को मनाया जाता है बालिका दिवस। देश को आतंकवाद के एक प्रायोजित देश के रूप में नामित किया गया है तो क्यूबा, क्यूबा, क्यूबा को बोला गया है आतंकवाद के एक प्रायोजिक देश के रूप में नामित किया गया है, वो है क्यूबा। ने हाल ही में डिपॉजिट रेट के डिपॉजिट रेट के मानदंडों का उल्लंघन करने पर दिग्गज दिग्गज Deutsche bank, Deutsche bank AG, यानी कि डॉयस bank एजी पर जितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया, तो आरबीआई इस समय पे मूड में है, सब पे जुर्माना लगा रहा है ना। बजाज, बजाज फाइनेंस पे लगा दिया, यहाँ पर डॉज bank एजी पर लगा दिया और बहुतों पर लगाया है, है ना। तो पढ़ लीजिएगा आरबीआई ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस देश ने चीन के झिंजियांग प्रांत में उत्पादित कपास और टमाटर के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है तो वो है अमेरिका। तो चीन के झिंजियांग प्रांत में जो उत्पादित कपास होता है, टमाटर होता है, उसके आयात पर प्रतिबंध लगाने वाला देश है अमेरिका। फिच रेटिंग्स के अगले वित्त वर्ष 2021-22 में देश की आर्थिक वृद्धि दर में जितने प्रतिशत विस्तार का अनुमान जताया जा रहा है तो 11% का। फिच रेटिंग्स के अगले वित्त वर्ष 2021-20 में देश की आर्थिक वृद्धि दर, आर्थिक वृद्धि दर का मतलब होता है जीडीपी की ग्रोथ रेट का मतलब का की बात कर रहा है, तो 11% वृद्धि की बात की जा रही है, है ना। अलग अलग आंकड़े दे रहे हैं, याद रखिएगा। आईएमएफ ने क्या दिया है, 7.3%। अपना जो केंद्रीय मंत्रालय है उसने क्या दिया है, 7.7%। अब ये महाशय फिच रेटिंग्स, इन्होंने अनुमान लगाया है 11% का। भारत सरकार ने जिस देश में मनीष चौहान को नया राजदूत नियुक्त किया है तो भारत सरकार ने मनीष चौहान को पुर्तगाल का नया राजदूत नियुक्त किया है, ठीक है। पुर्तगाल यहीं के हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि फुटबॉलर हैं, सबसे ज़्यादा गोल, पीछे बता चुका हूँ, दोबारा क्यों दोहराऊँ। Bureau of police research and development की रिपोर्ट के मुताबिक वर्तमान में देश भर में पुलिस बल में जितने प्रतिशत महिलाएं हैं तो 10.3% हैं। Bureau of police research and development ये संस्था है, इसकी रिपोर्ट ने बताया कि वर्तमान में देश भर में पुलिस बल में 10.3% महिलाएं हैं, जो कि अच्छा संकेत है। महिलाएं भी सहायता यानी कि सेवा में पीछे नहीं है, ठीक है, कि हर वो काम जो पुरुष कर सकता है महिला उसमें पीछे नहीं है। भारतीय नारी सब पर भारी। राष्ट्रीय युवा दिवस जिस दिन मनाया जाता है तो वो मनाया जाता है 12 जनवरी को। 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है भैया? 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद इनकी जयंती है। स्वामी विवेकानंद जी की जयंती को 12 जनवरी को युवा दिवस के, राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इनके गुरु कौन है? तो रामकृष्ण परमहंस हैं, ठीक है, स्वामी विवेकानंद के। और इनका नाम क्यों जाना जाता है? मेनली सबसे ज़्यादा जो जाना जाता है शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन, शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में लेने भाग लेने वाले ये पहले भारतीय हैं, इसलिए इनको जाना जाता है स्वामी विवेकानंद जी को, है ना। अगर इनकी बुक याद करनी है तो बड़ा योग जोड़ दो सबके पीछे, ठीक है, सबके पीछे योग जोड़ दो, जैसे कर्म योग, ज्ञान योग, है ना, इस तरह से योग आता है सभी बुकों में, जितनी भी आप पढ़ोगे सबके पीछे क्या आएगा, योग आएगा। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी, है ना। रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। इनके बचपन का नाम पूछा जाता है नरेंद्र।
क्वेश्चन है, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन ने सीआईए का निदेशक नियुक्त किया है तो विलियम बर्न्स को, विलियम बर्न्स को। अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन ने सीआईए, सीआईए का निदेशक, सीआईए क्या है तो ये वहाँ की खुफिया एजेंसी है, कहाँ की? राष्ट्र, सॉरी, अमेरिका की खुफिया एजेंसी है, जैसे हमारे यहाँ की रॉ है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ऐसे वहाँ की सीआईए है, उसका निदेशक नियुक्त किया है किसको? विलियम बर्न्स को। तो आपको ये भी याद रखना किस देश की खुफिया एजेंसी को क्या कहते हैं, वहाँ की संसद को क्या कहते हैं, वहाँ की मुद्रा क्या है, वहाँ की कैपिटल क्या है, वहाँ के राष्ट्रपति क्या है, सब पढ़ना है। bank आरबीआई ने हाल ही में जिस bank का लाइसेंस रद्द कर दिया है, महाराष्ट्र स्थित बसंत दादा नगरी सहकारी bank का लाइसेंस रद्द कर दिया है। तो महाराष्ट्र स्थित बसंत दादा नगरी सहकारी bank था, ये नगरी सहकारी होता है, जैसे ग्रामीण सहकारी bank होते हैं ना, ये नगरी सहकारी bank है, कहाँ का? महाराष्ट्र का बसंत दादा। इसका लाइसेंस रद्द कर दिया आरबीआई ने। बैंकों का bank है 1935 में स्थापना, शक्तिकांत दास गवर्नर हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा निर्धारित शहरी स्थानीय निकायों में सुधारों को लागू करने के मामले में आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश के बाद जो राज्य का तीसरा राज्य बना है तो वो है <clears throat> तीसरा राज्य कौन बना? तेलंगाना। केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा निर्धारित शहरी स्थानीय निकायों में सुधारों को लागू करने के मामले में आंध्र प्रदेश पहले स्थान पर, पहले आंध्र प्रदेश ने शुरू किया, फिर मध्य प्रदेश ने, अब तीसरे नंबर पर तेलंगाना है, ठीक है। तेलंगाना इसी आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था 2013 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस जिस केंद्रीय मंत्री ने कोयला खदानों के संचालन के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम की शुरुआत की है तो गृह मंत्री अमित शाह ने। गृह मंत्री अमित शाह ने कोयला खदानों के संचालन के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम की शुरुआत की है। ये सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम ये क्या है? तो सिंगल विंडो ये जो है ये एक पोर्टल है, जैसे पोर्टल होते हैं ना, बस इसका नाम है सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम। एक पोर्टल है जिसके अंदर देश की सभी कोयला खदानों को यहाँ पर स्थान दिया जाएगा या एकीकरण किया जाएगा, मतलब कि एक ही पोर्टल पर सबको लाया जाएगा। तो आपको जो भी जानकारी चाहिए आप यहाँ से ले सकते हैं, एक दूसरे से संपर्क कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। ऐसा एक जो सिस्टम लॉन्च किया है सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम, गृह मंत्री अमित शाह ने इसकी शुरुआत की है कोयला खदानों के संचालन के लिए, ठीक है, याद रखिएगा। इस देश की सरकार है हाल ही में कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए भारत को 2113 करोड़ रुपए की ऋण सहायता प्रदान करने की घोषणा की है तो जापान ने। जापान ने जापान सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए भारत को 2113 करोड़ रुपए की ऋण सहायता प्रदान करने की घोषणा की है। तो ये जापान है। जापान से एक रिलेटेड फैक्ट है, छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी को यानी कि अभी गणतंत्र दिवस को, ये इसी वाले शिंजो आबे, इनके प्रधान, पूर्व प्रधानमंत्री हैं कौन? शिंजो आबे।
शिंजो आबे को <clears throat> पद्म पुरस्कार दिया है ना, पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया है किसको? शिंजो आबे को। फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने फुटबॉल इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल करने के मामले में जिस पूर्व खिलाड़ी की बराबरी कर ली है तो जोसेफ बिकान, बराबरी नहीं की है, 760 गोल के साथ ये इन्होंने इनको पीछे कर दिया है। जोसेफ बिकान का वर्ल्ड रिकॉर्ड था 760 गोल्ड गोल का, जिसको क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं, इन्होंने इसको नया रिकॉर्ड इन्होंने बनाया 707 गोल, 760 गोल करने का, जोसेफ बिकान को पीछे छोड़ दिया है। ठीक है, याद रखिएगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। इंस्टाग्राम पर चर्चित व्यक्ति क्रिस्टियानो रोनाल्डो, अरबपति खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो, सबसे ज़्यादा अमीर खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो। ठीक है, तो हाल ही में जिस देश ने संयुक्त अरब अमीरात एवं बहरीन को प्रमुख रणनीतिक साझेदार करार दिया है तो वो है अमेरिका ने। संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई, राजधानी क्या है? अबू धाबी एवं बहरीन को, अबू धाबी बहरीन और अरब अमीर संयुक्त अरब अमीरात को प्रमुख रणनीतिक साझेदार करार दिया है तो वो है अमेरिका को। <clears throat> ये अमेरिका ने इनको रणनीतिक साझेदार करार दिया। डोनाल्ड ट्रंप का नाम, नाम जो है शांति के नोबेल के लिए भी इसीलिए दिया गया था। संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन के बीच में इन्होंने क्या किया है तो समझौता करवाया है ना कि लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, मिलजुल के रहना है। हाल ही में ईरान के चाबहार बंदरगाह को जितने हाई हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है, भारत ने हाल ही में ईरान के चाबहार बंदरगाह को जितने हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है तो दो दो हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है चाबहार बंदरगाह को। ईरान के चाबहार बंदरगाह को दो हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है किसने? भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस के तेल ऊर्जा समूह टोटल टोटल ने अडानी एनर्जी में जितने प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने हेतु ढाई अरब डॉलर का समझौता किया तो बीस प्रतिशत। जो अडानी ग्रुप है एनर्जी के लिए उसका बीस परसेंट हिस्सा शेयर खरीदेगी कौन? फ्रांस। फ्रांस गवर्नमेंट खरीदेगी कितने में? ढाई अरब डॉलर में। सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी के शीर्ष अधिकारी रॉबर्ट क्लाइव के इंडियन सिल्वर दरबार के मॉडल के निर्यात पर रोक लगा दी है तो वो है ब्रिटेन। ब्रिटेन सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी के शीर्ष अधिकारी रॉबर्ट क्लाइव के इंडियन सिल्वर दरबार इंडियन सिल्वर दरबार के मॉडल के निर्यात पर रोक लगा दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जिस ट्रस्ट का नया अध्यक्ष चुना गया है तो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट। और एक क्वेश्चन ये भी होता, अभी आपने सुना होगा सोमनाथ मंदिर के जो ट्रस्टी थे उनका निधन हो गया, तो उन्हीं के स्थान पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस ट्रस्ट का नया अध्यक्ष चुना गया है। सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट, सोमनाथ भगवान भोलेनाथ का मंदिर है, गुजरात में है और बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, है ना। और सोमनाथ मंदिर का जैसे ही नाम आता है तो आपको एक नाम आता होगा सत्रह बार आक्रमण वाला, है ना, महमूद गजनवी का सत्रह बार आक्रमण, जिसमें से सबसे ज़्यादा चर्चित आक्रमण है सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था, है ना, लूट के ले गया था सोमनाथ मंदिर को, सत्रह बार आक्रमण महमूद गजनवी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आद्यार कैंसर संस्थान की जिस अध्यक्षता का 19 जनवरी 2021 को तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया तो डॉक्टर बी शांता हैं। आद्यार कैंसर संस्थान की जिस अध्यक्षता का 19 जनवरी 2021 को तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया वो है doctor B Shanta. Next question है, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की टीम ने भारतीय मूल की किसे व्हाइट हाउस में नेशनल इकोनॉमिक्स काउंसिल का डिप्टी डायरेक्टर नामित किया है? तो वो है समीरा फाजली। मोस्ट क्वेश्चन है, समीरा फाजली जो कि भार जो कि भारतीय मूल की हैं समीरा फाजली, उनको व्हाइट हाउस में नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल का डिप्टी डायरेक्टर नामित किया गया है सामी समीरा फाजली को, समीरा फाजली को, ठीक है। तो नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस हैं, ये भी भारतीय मूल की हैं। इन्होंने व्हाइट हाउस में नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल का डिप्टी डायरेक्टर नामित किया समीरा फाजली को। मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेरिका के ओपन स्काई संधि से अमेरिका के ओपन स्काई ओपन स्काई संधि से अलग होने की घोषणा के बाद जिस देश ने इस संधि से वापसी की घोषणा की है तो रशिया। ओपन स्काई ट्रीटी के बारे में पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि जो <clears throat> पड़ोसी देश होते थे ड्रोन के माध्यम से या हवाई जहाज़ के माध्यम से एक दूसरे से एक दूसरे के, के ऊपर नज़र रखते थे। ये ओपन स्काई संधि इस ट्रीटी से रिजाइन देने के बाद अब ऐसा नहीं किया जा सकता है। मतलब अमेरिका ने इस ट्रीटी से रिजाइन दे दिया तो अब उस पर कोई भी देश बिना अनुमति के नज़र नहीं रख सकता है। फिर अमेरिका ने पहले किया, फिर उसके बाद रशिया ने कर दिया। कि भारत और जिस देश ने हाल ही में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी आईटीसी के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं तो वो है जापान के साथ। भारत और जापान ने सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने वन स्कूल वन आईएएस योजना का उद्घाटन किया तो यह है केरल के राज्यपाल। केरल के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, पिनरई विजयन यहाँ के सीएम हैं और यहाँ पर वन स्कूल वन आईएएस योजना का उद्घाटन किया गया है। मतलब कि इसका मतलब यह है कि स्कूल के जो मेधावी छात्र हैं, मेधावी छात्र को, छात्रों को फ्री में आईएएस की कोचिंग, पाठ्य सामग्री और सहायता प्रदान की जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये केरल राज्य की अच्छी पहल है, है ना।
गणतंत्र दिवस परेड में फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर कौन बनी है? तो यह है भावना कांत। भावना कांत। तो गणतंत्र दिवस परेड में फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर बन जाएंगी कौन? भावना कांत। राज्य के पूर्व राज्यपाल एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व राजस्व मंत्री माता प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया, तो वो अरुणाचल प्रदेश के राजस्व मंत्री थे। उत्तर प्रदेश के पूर्व राजस्व मंत्री और यूपी के, है ना, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व राजस्व मंत्री माता प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया है। पर बल्लेबाज जो सबसे कम है सत्ताईस पारियों में एक हज़ार रन बनाने वाला पहला भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं, तो वो हैं ऋषभ पंत। ये चमकते हुए सितारे हैं, सब आईपीएल से जा रहे हैं। ऋषभ पंत, है ना, दस हज़ार रन बनाए हैं सत्ताईस पारियों में। इसके पहले ये रिकॉर्ड किसके नाम पर था? तो वो था एम एस धोनी के नाम पर, है ना, जो कि पूर्व भारतीय कप्तान हैं, संन्यास ले चुके हैं। एम एस धोनी ने सत, एक थर्टी वन पारियों में, इकतीस पारियों में एक हज़ार रन बनाए थे, लेकिन ऋषभ पंत ने उनसे तेज सत्ताईस पारियों में एक हज़ार रन बना दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने सबसे पहले किस पड़ोसी देश को डेढ़ कोरोना, एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच करोड़ है, करोड़ नहीं लिखा है यहाँ पे, सी आर लिख लेना, ठीक है, लिख देता हूँ C R, crore corona vaccine Covishield की के डोज अनुदान सहायता के तहत दिए हैं, तो भूटान। भूटान की तो भारत, भारत बहुत मदद करता है, चाहे सेना के मामले में चाहे कोविड, मतलब किसी भी परिस्थिति में भूटान के साथ कौन खड़ा रहता है, तो वो है भारत। तो यही डेढ़ करोड़ को वैक्सीन कोविशील्ड के डोज अनुदान सहायता के तहत उपहार किए हैं, तो वो है भूटान को। किसने? भारत ने। कि भारत सरकार ने हाल ही में ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या कर दिया है, तो कमलम फ्रूट कर दिया है, ठीक है, ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या कर दिया है, कमलम फ्रूट। खेल और युवा मामलों के मंत्री किरण रिजिजू को अस्थायी तौर पर जिस मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, तो वो है आयुष मंत्रालय। तो खेल मंत्री जो, खेल और युवा मामलों की जो मंत्री हैं किरण रिजिजू, ये बहुत चर्चे में रह रही हैं इस टाइम पे। आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। ये वही किरण रिजिजू हैं जिन्होंने यूपी के अयोध्या मंदिर के मॉडल को छब्बीस जनवरी के दिन प्रथम स्थान प्रदान किया और शिलोंग, शिलोंग में जो शिलोंग था, शिलोंग में क्या किया है इन्होंने, तो खेलो इंडिया कार्यक्रम के, के तहत वहाँ पर एक विद्यालय का, एक विद्यालय की स्थापना की है और जो कि असम राइफल पब्लिक स्कूल के नाम से जानी जाती थी, उनको खेलो इंडिया स्कूल, उसका नाम चेंज करके इन्होंने क्या किया, खेलो इंडिया, खेलो इंडिया स्कूल नाम चेंज करके रख दिया है। क्वेश्चन है, भारतीय railway ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती से पहले जिस मेल ट्रेन का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस करने का फैसला किया तो वह है हावड़ा कालका मेल ट्रेन। हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम नेताजी एक्सप्रेस, नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है 125वीं जयंती में। इस किसने किया है, तो किसने इसकी घोषणा की थी, तो पीयूष गोयल, जो कि हमारे railway मंत्री हैं, पीयूष गोयल। 125वीं जयंती 23 जनवरी को है ना, 23 जनवरी को मनाई जाती है इनकी जयंती। 125वीं जयंती थी, तो हावड़ा कालका मेल ट्रेन को का नाम नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है। और नेताजी Bus service, Netaji Netaji bus service की शुरुआत भी उड़ीसा के अंदर की गई है। तो ये भी कब की गई है? तेईस जनवरी को। सीएम कौन है उड़ीसा के? नवीन पटनायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलिस्तीन में जितने वर्षों के बाद साल 2021 में अपना पहला रा, पहला राष्ट्रीय चुनाव आयोजित करने वाला चौदह साल बाद, फिलिस्तीन चौदह वर्षों के बाद साल 2021 में अपना पहला राष्ट्रीय चुनाव आयोजित करने के लिए तैयार है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को जिस दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है, पराक्रम दिवस। तेईस जनवरी को जो एक सौ पच्चीसवीं तेईस जनवरी को जो एक सौ पच्चीसवीं जयंती थी सुभाष चंद्र बोस की, उसको पराक्रम दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस देश की सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के प्रभावों से उबरने में मदद करने के लिए 307 बिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की है, तो वो है मलेशिया ने। मलेशिया सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के प्रभावों से उबरने में मदद करने के लिए तीन सौ सात तीन दशमलव सात बिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की है। एवं राजमार्ग मंत्रालय तथा जिस संस्था ने प्राकृतिक आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए, सहयोग के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं, तो वो है डीआरडीओ ने। डीआरडीओ और सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने प्राकृतिक आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। तो जान लेते हैं डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ 1958 में इसकी स्थाप इसकी जो स्थापना कब की गई? 1958 में। इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है कि डीआरडीओ का फुल फॉर्म कौन क्या है, तो डेवलपमेंट रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, डीआरडीओ का फुल फॉर्म है। 1958 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर पूछा जाए तो हेडक्वार्टर डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली के अंदर है। क्वेश्चन है, जिस बॉलीवुड अभिनेता के नाम पर दक्षिणी दिल्ली के एंड्रयूजगंज में एक सड़क का नामकरण किया गया जाएगा, तो वो है सुशांत सिंह राजपूत के नाम पर। सुशांत सिंह राजपूत बिहार से बिलोंग करते हैं। एम एस धोनी ने इन्होंने इन्होंने एम एस धोनी मूवी में धोनी का रोल किया है सुशांत सिंह राजपूत ने, है ना। तो एक्टर हैं ये, है ना, फिल्मी एक्टर हैं जिन्होंने सुसाइड कर लिया था, बॉलीवुड अभिनेता हैं। दिल्ली में एंड्रूजगंज में इनको श्रद्धांजलि देने के लिए सड़क का नामकरण किया जाएगा। जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत का अलग राजदूत जिसे नियुक्त किया जाएगा तो वह है जयंत खोबरागड़े को। जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया जाएगा? जयंत खोबरागड़े। जकार्ता इंडोनेशिया की राजधानी है, जो कि आसियान आसियान का जो हेडक्वार्टर है वो वो कहाँ पर है? इंडोनेशिया पर, जकार्ता पर ही है ना। तो आसियान का हेडक्वार्टर कहाँ है? जकार्ता। जकार्ता किसकी राजधानी? तो इंडोनेशिया की है। और भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो जयंत खोबरागड़े को। bank ने धोखाधड़ी के बारे में उसे बताने में देरी के के लिए standard chartered standard chartered bank पर जितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है तो दो करोड़ bank का, दो करोड़ रुपए का। तो देखिए स्टैंडर्ड चार्टर चार्टर्ड bank पर लगाया है। इसके पहले अपन ने एक bank का नाम और पढ़ा था, है ना, उस पर उस पर लगाया था 2.5 करोड़ का। बजाज बजाज फाइनेंस पर लगाया है, आरबीआई के बारे में 1935 में स्थापना, हेडक्वार्टर मुंबई, शक्तिकांत दास गवर्नर, बैंकों का bank कहते हैं। बागवानी विकास मिशन की घोषणा की है। तो देखिए ये क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि वह राज्य सरकार जिसने बाग, बागवानी विकास मिशन की घोषणा की है वो है गुजरात, ठीक है, वो गुजरात है बागवानी विकास मिशन की। लेकिन जो एशियन डेवलपमेंट bank है, एशियन डेवलपमेंट bank से जो टेन मिलियन, टेन मिलियन का लोन पर हस्ताक्षर किए हैं तो वो किए हैं हिमाचल प्रदेश ने। हिमाचल प्रदेश ने बागवानी विकास के लिए एशियन डेवलपमेंट bank के साथ 10 मिलियन डॉलर का के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो दोनों अलग क्वेश्चन है। एशियन डेवलपमेंट bank वाला पूछे कि बागवानी विकास के लिए किसने ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो एडिशनल एशियन डेवलपमेंट bank और हिमाचल प्रदेश ने। जबकि बागवानी विकास मिशन की घोषणा किसने की है, तो गुजरात राज्य ने। समूह ने हाल ही में जितने हवाई अड्डों के विकास, संचालन और प्रबंधन के लिए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एएआई के साथ एक रियायत समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो तीन। कि, कितने हवाई अड्डों के लिए? तीन हवाई अड्डों के विकास के विकास, संचालन और प्रबंधन के लिए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एएआई के साथ एक रियायत समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। किसने? अडानी ग्रुप ने। क्वेश्चन है, वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या को मौजूदा 100 दिनों से बढ़ाकर 150 दिन करने की घोषणा की, तो वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य ने मनरेगा 100 दिनों का रोजगार रोजगार देने की ये जो गारंटी योजना है इसको बढ़ाकर 150 दिन करने की घोषणा की थी। वह फुटबॉलर जिसने 760 दाग दाग सात सौ साठ दा, गोल दाग कर जोसेफ बिकान को पीछे छोड़ते हुए फुटबॉल इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल दाग दिए, तो Cristiano Ronaldo. Team Rajasthan Royal ने जिस खिलाड़ी को टीम का नया कप्तान नियुक्त किया तो संजू सैमसन। संजू सैमसन को नया कप्तान कप्तान बनाया जाएगा किसका? राजस्थान रॉयल्स का। ये आईपीएल की टीम है, फ्रेंचाइजी टीम है। और इससे पहले कौन थे? तो वो थे स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, ये कप्तान थे। ये जो 2020 का आईपीएल हुआ है, ठीक है, तो उसमें स्टीव स्मिथ थे, अब संजू सैमसन होंगे। राजस्थान रॉयल्स पॉइंट्स टेबल में पॉइंट्स टेबल में सबसे नीचे थी, है ना। ये क्वेश्चन बन सकता है कि जो आईपीएल हैं इस साल के कहाँ पर हुए हुए थे, तो अपने देश में नहीं हुए, ये हुए हैं यूएई, संयुक्त अरब अमीरात में। आप जो ग्राउंड के नाम भी देखते रहे होंगे, अबू धाबी में होता था और दो तीन तीन ग्राउंड थे कुल मिला के वहाँ पर, है ना। तो ये जो आईपीएल का संस्करण है 2020 का, कहाँ हुआ था? यूएई में। और पूछा जाता है आईपीएल कब से हैं, तो 2008 से खेले जा रहे हैं। सबसे सफल टीम मुंबई इंडियंस, सबसे <clears throat> ज़्यादा आईपीएल के खिताब जीतने वाली मुंबई इंडियंस। कप्तान कौन है? रोहित शर्मा।
वित्तीय रिपोर्टिंग में उत्कृष्टता के लिए आई सी ए आई आई सी ए आई राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड भेल, जो कि हम मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है, है ना, भेल, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड को क्या किया गया है तो वित्तीय रिपोर्टिंग में उत्कृष्टता के लिए आई सी ए आई राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विदेश मंत्री माइक पोम्पियो समेत 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है, कर लिया है, तो वो है चीन। चीन ने <clears throat> चीन ने अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री और माइक पोम्पियो, पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो समेत आठ अधिकार, अट्ठाईस अधिकारियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला कर लिया है। कि जिस क्रिकेटर ने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, पहले बता चुका हूँ, लसित मलिंगा बॉलर हैं, है ना, इनको तो सब जानते होंगे, सोने के बाल लगाए रहते हैं वही हैं, है ना, ऐसा लगता है कि जैसे नो बॉल डाल रहे हों। इसके वर्तमान राष्ट्रपति योवेन योबरी मुसेनी मुसेवेनी, जिस देश के वर्तमान राष्ट्रपति योवनी मुसेवेनी को 2021 के देश के राष्ट्रपति चुनाव के विजेता के रूप में घोषित किया गया है तो वो हैं युगांडा के राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन ये आएगा कि युगांडा के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति कौन है, तो योवेरी मुसेवेनी, नाम याद रखिएगा, योवेरी मुसेवेनी। नई high speed maglev magnetic levitation train के लिए प्रोटोटाइप का अनावरण किया है तो वो है चीन। चीन ने किया है किसका, magnetic levitation, high speed maglev magnetic levitation train के लिए प्रोटोटाइप का अनावरण किया है चाइना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में चौथा स्थान जिस देश को प्राप्त हुआ तो वो है भारत। भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में, ठीक है। तो अभी इससे ही रिलेटेड है कि भारत का पहला फायर पार्क कहाँ खोला जा रहा है, तो भारत का पहला फायर पार्क उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। उड़ीसा की राजधानी में भारत का पहला फायर पार्क खोला जा रहा है, कहाँ पर? उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में। और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में 2021 में चौथा स्थान प्राप्त किया है भारत ने, ये भी इंपॉर्टेंट है, इंडेक्स तो पूछे ही जाते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में जम्मू कश्मीर में जितने मेगावाट के रेटले पावर प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है तो वो है 850 मेगावाट को। केंद्र सरकार ने हाल ही में जम्मू कश्मीर में 850 मेगावाट के रेटले पावर प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 20 जनवरी 2021 को भारत और जिस देश के बीच सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक सहमति पत्र को मंजूरी दे दी तो वो है उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान को 20 जनवरी 2021 को भारत और उज्बेकिस्तान के बीच सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक सहमति पत्र को मंजूरी दे दी है। कि भारत के जिस खिलाड़ी मात्र, जिस खिलाड़ी, जो खिलाड़ी, भारत का खिलाड़ी ऐसा खिलाड़ी है जो 44 दिनों के अंदर में सभी फॉर्मेट, सभी फॉर्मेट मतलब कि T twenty, one day, O D I और टेस्ट, तीनों फॉर्मेट में 44 दिनों के अंदर इसने डेब्यू किया है। तो इसका नाम क्या है? टी नटराजन। टी नटराजन जो कि केरल, केरल के खिलाड़ी हैं, है ना, ये आईपीएल से आए हैं, आईपीएल में इनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है टी नटराजन का। इन्हीं को इन्होंने 44 दिनों के अंदर सभी फॉर्मेट में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू करने वाले ये पहले भारतीय बन गए हैं।
निशानेबाज ने हाल ही में राष्ट्रीय निशानेबाज ट्रायल्स में पुरुषों के 10 मीटर एयर पिस्टल का खिताब जीता है, तो वो है सौरभ चौधरी। सौरभ चौधरी, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भारतीय निशानेबाज ने हाल ही में राष्ट्रीय निशानेबाज ट्रायल्स में पुरुषों के 10 metre air pistol 10 metre air pistol का खिताब किसने जीता है, तो सौरभ चौधरी ने, याद रखिएगा। के लिए सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले एवं सबसे ज़्यादा गोल करने वाले फुटबॉल बेन रूनी ने संन्यास ले लिया, तो वो है इंग्लैंड। इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं बे वेन रूनी, इन्होंने संन्यास ले लिया है। भावी भावी प्रथम महिला जिल बाइडेन। भावी प्रथम महिला का मतलब होता है जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं उनकी वाइफ, जो बिडेन है ना, जो जो बिडेन है, इनकी वाइफ होंगी, जो बिडेन की वाइफ होंगी कौन? जिल बाइडेन। इन्होंने <clears throat> इनको भावी प्रथम महिला जिल बाइडेन की नीति निदेशक, तो जो बिडेन राष्ट्रपति हैं उनकी पत्नी जो है जिल बाइडेन, इनको बोला जाएगा अमेरिका की भावी प्रथम भावी प्रथम महिला। जिल बाइडेन की नीति निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? माला अडिगा को। माला अडिगा को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है माला अडिगा। विभूषण से सम्मानित जिस महान शास्त्रीय गायक का नवासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया, तो गुलाम मुस्तफ़ा खान। सब जानते होंगे इनको, गुलाम मुस्तफ़ा खान को, है ना, देखा भी होगा कई बार टीवी पर। गुलाम मुस्तफ़ा खान का नवासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। पद्म विभूषण जो कि नागरिक नागरिक सम्मान में दूसरे नंबर का सबसे बड़ा है। सबसे बड़ा कौन है? भारत रत्न। उसके बाद आता है पद्म विभूषण, ये इससे सम्मानित थे गुलाम मुस्तफ़ा खान। देश के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने जी सेवन के शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आमंत्रित किया है, तो ये ब्रिटेन के ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, इन्हीं को 26 जनवरी में आमंत्रित किया था। तो इनकी कोविड नाइन्टीन के कारण इन्होंने कोविड नाइन्टीन के कारण इन्होंने अपनी यात्रा को यात्रा स्थगित कर दी थी, वही हैं। तो ब्रिटेन ने उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जी सेवन की बैठक में शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है। स्टैचू ऑफ यूनिटी को देश के विभिन्न भागों में जोड़ने वाली जितने रेलगाड़ियां रवाना की हैं, तो आठ रेलगाड़ियों को विभिन्न देश के विभिन्न इलाकों से आठ <clears throat> ट्रेनें चलेंगी जो कि स्टैचू ऑफ यूनिटी तक जाएंगी। स्टेप स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ है? तो ये है नर्मदापुर ज़िले में, गुजरात ज़िले के नर्मदापुर ज़िले में है statue of unity. Sardar Vallabh Bhai Patel की ये मूर्ति है और विश्व की, भारत की नहीं, वर्ल्ड की सबसे ऊंची मूर्ति है कौन? Statue of unity. Statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की ये मूर्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जिस अध्यक्ष ने तत्काल प्रभाव से अपने पद से इस्तीफा दे दिया वो है दुष्यंत दवे। दुष्यंत दवे ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है दुष्यंत दवे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोरोना वायरस के प्रकोप के बावजूद चीन की अर्थव्यवस्था 2020 में जितने प्रतिशत की दर से बढ़ी है, तो 2.3 परसेंट की दर से बढ़ी है।
इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है, है ना, कोरोना वायरस के कारण। बाकी सभी देशों की जो जीडीपी ग्रोथ है वो क्या हुई है, कम हुई है। ने दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद टीईपीसी ने जिस सब जिसको नया अध्यक्ष नियुक्त किया है तो वो है संदीप अग्रवाल को। संदीप अग्रवाल को दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद ने नया टीईपीसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है संदीप अग्रवाल। कि राष्ट्रीय बालिका दिवस, राष्ट्रीय बालिका दिवस, राष्ट्रीय बालिका दिवस भारत में हर साल जिस दिन मनाया जाता है तो 24 जनवरी को मनाया जाता है। 24 जनवरी को इससे रिलेटेड एक फैक्ट याद रखिएगा, जो उत्तराखंड के सीएम हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, उन्होंने एक दिन के लिए सीएम पद पर बालिका को बैठाया था, उसका नाम था सृष्टि गोस्वामी। सृष्टि गोस्वामी को बैठाया था एक दिन के लिए सीएम की कुर्सी पर, किसने? त्रिवेंद्र सिंह रावत, जो कि उत्तराखंड के सीएम हैं, और किस दिन? 24 जनवरी के दिन, राष्ट्रीय बालिका दिवस के दिन। इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल की फ्रेंचाइजी टीम राजस्थान रॉयल्स ने श्रीलंका के दिग्गज बल्लेबाज को अपना क्रिकेटर निदेशक नियुक्त किया है, तो वो है कुमार संगकारा। कुमार संगकारा को, जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, कहाँ के कप्तान भी रह चुके हैं श्रीलंका के, <clears throat> इनको क्रिकेट निदेशक नियुक्त किया है किसका? राजस्थान रॉयल्स का। क्वेश्चन है कि जिस राज्य ने हाल ही में पंख योजना को लॉन्च किया है, तो पंख योजना को किसने लॉन्च किया है? मध्य प्रदेश ने। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने पंख योजना को लॉन्च किया है, लड़कियों के लिए है, है ना, बालिकाओं के लिए पंख योजना, जो कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार, राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के लिए जितने बच्चों को चयनित किया गया है 32, ये नंबर याद रखिएगा कि 32 बच्चों को चयनित किया गया है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के लिए। भारत में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 जनवरी में पहले भी बता चुका हूँ, 25 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय चुनाव आयोग का गठन किया गया था। उसी दिन से 25 जनवरी, उसी, उसी के उपलक्ष्य में, है ना, 2006 से मनाया जा रहा है। कब से? 2006 से नेशनल वोटर्स डे मनाया जा रहा है 25 जनवरी को। हाल ही में एक राष्ट्रीय प्रवासन सहायता, राष्ट्रीय प्रवासन सहायता पोर्टल श्रम शक्ति को लॉन्च किया है, तो वो है अर्जुन मुंडा। अर्जुन मुंडा ने श्रम शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है। तो आजकल सभी जो पोर्टल हैं इस तरह से लॉन्च किए जा रहे हैं कि जो उससे रिलेटेड, जैसे अभी आपने कोयला के, कोयला, कोयला खदानों के रूप में एक सुना होगा, अमित शाह जी ने लॉन्च किया था, वैसे ही अर्जुन मुंडा ने श्रम शक्ति के लिए किया है कि जो श्रमिक हैं, देश के किसी भी भाग के श्रमिक हों, सबको एक ही पोर्टल पर लाने के लिए यहाँ पर इनके लिए जो भी स्कीम आएगी यहाँ उपलब्ध होगी। इनके लिए जो भी कोई भी नई स्कीम, नई योजना या फिर कुछ भी नया होगा वो यहाँ पर उपलब्ध होगा। तो श्रम, श्रमिकों को जोड़ने के लिए ये पोर्टल को लॉन्च किया गया है श्रम शक्ति, किसके द्वारा? अर्जुन मुंडा के द्वारा। राज्य ने 24 जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया, तो उम्मीदों के प्रदेश उत्तर प्रदेश ने, योगी आदित्यनाथ सीएम राज्यपाल हैं।
हाल ही स्टार्ट यानी कि strategic arms arms reduction treaty संधि को जितने साल तक बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है तो पाँच साल। देखा जाए तो इनका ये पहला काम मान सकते हो आप, मुख्य काम है, है ना। और एक है <clears throat> कौन सा काम, तो open sky treaty, open sky treaty को भी से बाहर हो गए थे ये, है ना। तो वो तो हालांकि उन्हें डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे ही हो गए थे। और ये स्ट्रेटेजिक आर्म रिडक्शन ट्रीटी कब जितने साल तक बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है तो ये पाँच साल के लिए बढ़ा दी गई है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह देश जिसने यूएई की मंजूरी के बाद अबू धाबी में अपना दूसरा दू, अपना दूतावास खोल दिया है तो वो है इजराइल। इजराइल ने अपना दूतावास खोल दिया है कहाँ पर? अबू धाबी में, यूए यूएई संयुक्त अरब अमीरात की मंजूरी के बाद। इंपॉर्टेंट है, केंद्र सरकार ने हाल ही में जिस पूर्व न्यायाधीश को जेड प्लस सुरक्षा प्रदान की है, जेड प्लस का मतलब होता है <clears throat> जिसमें C R P F, B S F, सभी दिल्ली पुलिस, ये सब के जवान हो गए, टोटल छत्तीस जवान होते हैं। कितने होते हैं? छत्तीस जवान होते हैं, इनकी सुरक्षा में दिए गए हैं। रंजन गोगोई, ये पूर्व न्यायाधीश हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं रंजन गोगोई। <clears throat> जो अयोध्या मामला था, अयोध्या मामला मामले का जो अयोध्या मामले पर जिसमें सुनवाई हुई थी, उस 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 समय रंजन गोगोई ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। फुटबॉल टीम के जिस पूर्व गोलकीपर का चौवालीस वर्ष की उम्र में निधन हो गया है तो इनका नाम है प्रशांत डोरा। इनका नाम याद रखिए क्योंकि ये भारत के हैं और इनका ये पूर्व गोलकीपर थे, चौवालीस वर्ष की उम्र में निधन हो गया प्रशांत डोरा। कॉलेजियम ने जस्टिस पीबी संजय संजय कुमार को जिस हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है तो मणिपुर हाईकोर्ट। क्वेश्चन मैं पहले ही बता चुका हूं कि सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है शिंजो आबे को। छब्बीस जनवरी के दिन पूर्व प्रधान पूर्व प्रधानमंत्री को, कहाँ के, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री जो कि शिंजो आबे हैं, भारत सरकार द्वारा देश के सर्वोच्च दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। आई अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वर्ष 2021 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर जितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया तो ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत, ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है किसने? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका में अमेरिका में बाइडेन प्रशासन ने जिस भारतवंशी को चीफ ऑफ स्टाफ के चीफ ऑफ स्टाफ स्टाफ के पद पर नियुक्त किया है तो वो है तारक शाह। तारक शाह को चीफ ऑफ स्टाफ के पद पर नियुक्त किया है। तारक शाह भारतवंशी यानी कि भारतीय मूल के हैं। शिक्षा दिवस, शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कह लीजिए या बालिका शिक्षा दिवस, बालिका दिवस कर लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस या बालिका दिवस दोनों किस दिन मनाए जाते हैं? चौबीस जनवरी को। चौबीस जनवरी को एक दिवस और मनाया जाता है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, नेशनल टूरिज्म डे है ना, नेशनल टूरिज्म डे, नेशनल पर्यटन दिवस मनाया जाता है चौबीस जनवरी को। जितने व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार 2020 प्रदान करने की मंजूरी दी है तो वो है चालीस। चालीस व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने।
हाल ही में 590 मेगावाट सौर ऊर्जा संयंत्र बनाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं तो स्पेन और फ्रांस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस वर्ष 2021-22 के लिए आर्थिक वृद्धि दर वृद्धि दर 11 प्रतिशत रहने का अनुमान जताया गया है, ठीक है। वित्त वर्ष में दो हज़ार इक्कीस बाईस बाईस के लिए आर्थिक वृद्धि दर जो है वो 11 प्रतिशत रहने का अनुमान जताया गया है। भारत के बारे में बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जिस देश ने अपने बासमती चावल के लिए भौगोलिक संकेतक जीआई जीआई यानी कि जियोग्राफिक इंडिकेटर पह, पहचान प्राप्त किया है तो वो है पाकिस्तान। जीआई टैग मिल गया है यहाँ का, मतलब कि बासमती चावल का जो ओरिजिन है, जो जहाँ का फेमस है वो है पाकिस्तान। जो कि खेल एवं युवा खेल खेल एवं युवा मंत्रालय संभालते हैं कौन है? किरण रिजिजू। और इनको एक अतिरिक्त प्रभार मिला है कौन सा? आयुष मंत्रालय का। ये भी याद रखिएगा। गणतंत्र दिवस की परेड में जिस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार प्रदान किया है तो यह है उत्तर प्रदेश में। नीचे बताता आया हूँ नीचे से, है ना, तो अब अपन पहुंच रहे हैं खत्म की खत्म की ओर है, इसलिए उत्तर प्रदेश की झांकी। इसमें क्या था, अयोध्या में जो राम मंदिर बन रहा है ना, उसका मॉडल था। जरूरत है, एक बार जरूर देखना चाहिए प्रत्येक भारतीय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस राज्य सरकार ने हाल ही में डीजल और पेट्रोल पर दो प्रतिशत वैट कम करने का कर दिया है, वैट कम कर दिया, वैल्यू एडेड टैक्स कम कर दिया दो प्रतिशत, तो वो है राजस्थान। राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। अशोक गहलोत यहाँ के सीएम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विदेश मंत्रालय ने कजाकिस्तान में जिस आईएफएस अधिकारी को भारतीय राजदूत नियुक्त किया है तो तो ये है शुभदर्शिनी त्रिपाठी हैं। शुभदर्शिनी त्रिपाठी को भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया है कहाँ पर? तो कजाकिस्तान पर। ये आईएफएस अधिकारी हैं, ठीक है, कजाकिस्तान में अब रहेंगी शुभदर्शिनी त्रिपाठी। जिसने हाल ही में वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा, स्थिरता एवं ऊर्जा सहयोग को मजबूत करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के साथ एक रणनीतिक साझेदारी समझौता किया है, वो है भारत। भारत ने रणनीतिक साझेदारी समझौता किया है। कोरोना वायरस महामारी से निपटने में आलोचना के चलते इटली के इटली देश के प्रधानमंत्री है ना, इटली देश के प्रधानमंत्री कौन थे? गुइसेप कॉन्टे। गुइसेप कॉन्टे ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया, तो नाम याद रखिएगा, गुइसेप कॉन्टे इटली के प्रधानमंत्री हैं। इन्होंने कोरोना कोरोना वायरस महामारी के निपटने में आलोचना के चलते इस्तीफा दे दिया। तो इक्कीस में संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद करने की घोषणा की है, तो वो है भारत। भारत अब यूएन की मदद करेगा, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद करने की घोषणा की है भारत ने। यूएनओ के बारे में जान लीजिए, यूएनओ 24 अक्टूबर 1945 को इसका गठन किया गया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में, ठीक है। एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं। क्वेश्चन है, मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो अजीत विनायक गुप्ते को। याद रखिएगा, मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो अजीत विनायक गुप्ते को है। दो हज़ार इक्कीस में भारत की आर्थिक वृद्धि जितने प्रतिशत रहने का अनुमान है तो 7.3 परसेंट। एक बार और बता देता हूँ, यूएन ने जो जीडीपी ग्रोथ बताया है हमारा, अनुमान लगाया है वो है सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। अगर बात करें आईएमएफ की तो इसने बताया ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत। हमारी गवर्नमेंट ने, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो बताया वो है सेवन पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है। तो ये सब आंकड़े याद रखने वाले हैं, ये पूछे जाते हैं, डायरेक्ट पूछे जाते हैं। United Nation Organisation UNO risk index में 2021 में भारत को किस स्थान, कौन सा स्थान मिला? तो सातवां स्थान मिला है। जर्मन वॉच जो संस्था है कहाँ की, वॉम की, वॉन की संस्था है, इसने ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में भारत को, भारत की जो रैंकिंग है क्या है, सातवीं है। पहले स्थान पर कौन है? तो मोजाम्बिक है, है ना। फर्स्ट में कौन है? मोजाम्बिक। मतलब कि क्लाइमेट चेंज के द्वारा जो आपदाएं हुई हैं सबसे ज़्यादा हुई हैं मोजाम्बिक में। हमारे देश, हमारा देश सातवें नंबर पर है। के आम चुनाव में जीत दर्ज कर दूसरी बार देश के राष्ट्रपति बन गए हैं Marcelo Rebelo de Sousa. Marcelo Rebelo de Sousa, Marcelo Rebelo, Rebelo de Sousa पुर्तगाल के फिर से दूसरी बार राष्ट्रपति बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने पंद्रह वर्ष से पुराने वाहनों को हटाने के लिए स्क्रैप नीति के को जिस तारीख से लागू करने की घोषणा की है तो एक अप्रैल 2022, एक अप्रैल 2022 से यह नीति लागू हो जाएगी। इसके तहत पंद्रह वर्ष पुराने जो वाहन होंगे जो कि डीजल पेट्रोल से चलते होंगे उनको अवैध घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है, उनको हटाने, हटा दिया जाएगा स्क्रैप नीति के तहत। ये सब क्यों किया जा रहा है? तो भारत में प्रदूषण को कम करने के लिए इलेक्ट्रिक वाहन को बढ़ावा दिया जा रहा है ना। इलेक्ट्रिक वाहन देखा होगा, ई रिक्शा चल रहा है, ई कार आ गई है, e motor bike, e motor bike भी आ गई है, है ना। तो ये सब प्रदूषण को, वायु प्रदूषण को कम करने के लिए किया जा रहा है। और इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोत्साहन कैसे मिल सकता है कि ये जो डीजल और पेट्रोल वाले वाहन हैं इनकी संख्या कम की जाए, तो इसीलिए ये पंद्रह, पंद्रह वर्ष से पुराने वाहन। और दूसरी चीज़, वायु प्रदूषण को ज़्यादा कौन करता है? तो पुराने वाहन करते हैं। तो पंद्रह वर्ष पुरा से जो पुराने वाहन होने उन सबको हटा दिया जाएगा। कब? एक अप्रैल 2022 से। तो ये पुराने वाहनों से धुआं ज़्यादा निकलता है ना, कार्बन, सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, तो इसलिए पंद्रह वर्ष से पुराने वाहनों को चलाने की अनुमति नहीं होगी एक अप्रैल 2022 से। नितिन गडकरी हैं सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री। इस नीति का नाम क्या है? स्क्रैप नीति। सरकार ने एक ऑनलाइन कार्यक्रम के माध्यम से जेल पर्यटन पहल की शुरुआत की है। तो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। इन्होंने जेल पर्यटन की पहल की है, जिसके तहत जो स्टूडेंट्स होते हैं, स्टूडेंट हों चाहे जो इतिहास में सम, इतिहास में या ऐसी ऐतिहासिक जेल है, मतलब है ना कि ऐतिहासिक या पुरानी बिल्डिंग्स को घूमने का शौक़ रखते हैं। और इससे क्या होगा कि जो आम जनता को जेल के रहन सहन का भी पता चलेगा, किस तरह से वहाँ लोग रह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, है ना। तो एक ऐतिहासिक पहल उद्धव ठाकरे ने उद्धव ठाकरे जी ने की है, महाराष्ट्र के सीएम ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्रालय ने प्रवासी श्रमिकों के लिए राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रमों के निर्माण को सुचारू बनाने हेतु जिस राष्ट्रीय प्रवासन सहायता पोर्टल की लॉन्च किया तो श्रम शक्ति, है ना। अर्जुन मुंडा का नाम सुना था, उन्होंने ही लॉन्च किया श्रम शक्ति। ये दोबारा रिपीटेड क्वेश्चन है, अर्जुन मुंडा को याद रखना श्रम शक्ति किससे, और पोर्टल के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, मराठी के जाने माने उपन्यासकार नाम नामचंद नामदेव चंद्रभान कांबले को साहित्य में उनके योगदान के लिए जिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो पद्मश्री पुरस्कार। ये तो छब्बीस जनवरी को ही मिला पद्मश्री पुरस्कार। किसको? नामदेव चंद्रभान को। कहाँ है? मराठी, मराठ के, महाराष्ट्र के हैं, ठीक है। मनाया जाता है तो वो बनाया जाता है सत्ताईस जनवरी को, अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस सत्ताईस जनवरी को। तो सेकेंड वर्ल्ड वार है, आप सभी जानते हैं सेकेंड वर्ल्ड वार में कितनी हानि हुई है, है ना। परमाणु बम यूज किया गया छः अगस्त को, छः अगस्त 1945 को हिरोशिमा में, नौ अगस्त 1945 को जापान के नागासाकी में परमाणु बम तक का यूज हुआ है। तो ऐसी प्रलय को स्मरण करने के लिए, उस प्रलय को स्मरण करने के लिए कि दोबारा ऐसा ना हो, 27 जनवरी को, प्रत्येक 27 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो युद्ध किसी भी जो समस्या का सॉल्यूशन नहीं है, ये बात तो सही है, है ना। तो ठीक है दोस्तों, ये, ये एम <clears throat> जनवरी माह के संपूर्ण current affairs थे, महत्वपूर्ण current affairs थे। आप इन इस वीडियो को दो चार बार में देख लीजिएगा या तीन चार बार देख लेंगे, पूरे आपको याद हो जाएंगे। और इससे बाहर जनवरी में कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ। इसी तरह से मंथली वीडियो देखने के लिए, करंट वीकली वीडियो, डेली के वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।